Hello everyone, welcome to Engineer's Vault. मेरा नाम है Harpal Singh. Previous years papers के इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं Jaipur Metro Rail Corporation Direct Recruitment 2019 for Junior Engineer Civil, जिसका एग्जाम 5 फरवरी 2021 को कंडक्ट करवाया गया था। तो इस दो घंटे के क्वेश्चन पेपर के अंदर 50 क्वेश्चंस Technical सिविल के क्वेश्चंस थे और बाकी बचे हुए 50 क्वेश्चंस Non Technical के क्वेश्चंस थे। इन Non Technical के क्वेश्चंस के अंदर General Knowledge, General Science, Mathematics, logical Reasoning, Computer, English and general Hindi के क्वेश्चंस इंक्लूडेड हैं, जिनको वन बाय वन हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। इन डिफरेंट सेक्शंस का जो टाइम स्पान है वो आपको नीचे मिल जाएगा, आप डायरेक्टली जंप कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। Question number 1, the following statements pertain to CPM and PERT in project planning. Statement 1, CPM is activity oriented while PERT is event oriented. Statement 2, both PERT and CPM take into account the uncertainties in the time duration and use a probabilistic approach. देखिए स्टेटमेंट 1 के अंदर बोला गया है कि जो सीपीएम है वो एक्टिविटी ओरिएंटेड है एंड जो पर्ट है वो इवेंट ओरिएंटेड है। तो जो स्टेटमेंट 1 है वो बिल्कुल करेक्ट है। स्टेटमेंट 2 के अंदर दे रखा है कि both PERT and CPM probabilistic approach को यूज करते हैं, तो जो स्टेटमेंट 2 है वो गलत हो जाएगा, क्योंकि पर्ट के अंदर हम प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच को यूज करते हैं लेकिन सीपीएम के अंदर डिटर्मिनिस्टिक अप्रोच यूज की जाती है। तो हमारे लिए स्टेटमेंट 1 करेक्ट हो जाएगा और स्टेटमेंट 2 इनकरेक्ट हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा। Statement 1 is true and statement 2 is false. देखिए इसके साथ साथ हमें यह भी ध्यान रखना है कि जो पर्ट है उसको usually non repetitive types of works के लिए हम यूज करते हैं, such as research and development works. And वहीं अगर हम सीपीएम की बात करें तो इसको रिपीटेटिव टाइप्स ऑफ वर्क्स के लिए हम यूज करते हैं, तो इसे भी हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A single load of 100 kilonewton rolls along a girder of 20 meter span which is simply supported. What will be the absolute maximum bending moment? हमें चार ऑप्शंस दे रखे हैं, 1500 kilonewton meter, 210 kilonewton meter, 300 kilonewton meter, 500 kilonewton meter. चलिए डायग्राम की मदद से पहले क्वेश्चन को समझते हैं। देखिए क्वेश्चन के अंदर हमें एक सिंपली सपोर्टेड बीम दे रखा है जिसकी लेंथ हमें दे रखी है 20 मीटर, उसके ऊपर एक 100 किलोन्यूटन का रोलिंग लोड लग रहा है, यानी कि एक 100 किलोन्यूटन का जो लोड है वो इस पॉइंट से शुरू होके इस डायरेक्शन के अंदर रोल करेगा। तो अब हमें बताना है कि जो एब्सोल्यूट मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट होगा उसकी वैल्यू कितनी होगी। देखिए इस कंडीशन के अंदर एब्सोल्यूट बेंडिंग मोमेंट हमें तब मिलेगा जब ये रोलिंग लोड इस स्पान के सेंटर के ऊपर एक्ट कर रहा होगा, यानी कि इधर 10 मीटर हो जाएगा और इधर भी 10 मीटर हो जाएगा। सिमेट्रिकल लोडिंग है तो ये दोनों रिएक्शन कितनी आएंगी, 50 किलो न्यूटन और इधर भी 50 किलो न्यूटन। तो इस सेक्शन पे जो अब हमें बेंडिंग मोमेंट मिलेगा उस बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू जो होगी वो मैक्सिमम होगी। तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट निकालने के लिए हम ये डायरेक्ट फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए जब सेंटर के ऊपर यूनिट लोड एक्ट कर रहा हो तो बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, W L divide by 4। Unit weight की हमें वैल्यू दे रखी है 100 किलो न्यूटन, लेंथ दे रखी है हमें स्पान की 20 मीटर। इसको जब हम सोल्व करेंगे तो हमारे पास एब्सोल्यूट मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू आ जाएगी 500 किलोन्यूटन मीटर। अगर वहीं हम इसको आईएलडी से सोल्व करना चाहें तो इसके इस सेंटर सी के लिए जो बेंडिंग मोमेंट के लिए जो इन्फ्लुएंस लाइन डायग्राम बनेगा वो कुछ इस तरह से होगा, और इस पॉइंट के जो ऑर्डिनेट आएंगे वो आएंगे A B by L. A की जगह हम लिख देंगे 10 मीटर, बी की जगह हम लिख देंगे 10 मीटर और एल कितना है 20 मीटर। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा 5। तो ये जो हमारे पास 5 जो वैल्यू आई ऑर्डिनेट की, अगर इसको हम इस लोडिंग से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास एब्सोल्यूट मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी 500 किलो न्यूटन मीटर। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The difference between the latest start time and earliest start time of an activity is called as. Options दिए गए हैं latest event time, float, earliest event time या फिर लेटेस्ट फिनिश टाइम। देखिए latest start time and earliest start time, इन दोनों का जो डिफरेंस होता है फॉर एन एक्टिविटी, इसको हम बोलते हैं टोटल फ्लोट, और इसकी जगह हम latest finish time and earliest finish time, इन दोनों का डिफरेंस भी लिख सकते हैं। तो ये भी क्या होता है टोटल फ्लोट, यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट हो जाएगा, फ्लोट। देखिए फ्लोट क्या इंडिकेट करता है, float indicates that by how much time we can delay starting और finishing of an activity without affecting the whole project duration. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Mode of failure in a very deep footing in dense sand is called. Options दिए गए हैं local shear failure, buckling failure, punching shear failure या फिर जनरल shear failure. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमें बोला गया है कि एक वेरी डीप फुटिंग है इन डेंस सैंड, तो उसके अंदर मोड ऑफ फेलियर क्या होगा। तो डीप फुटिंग के अंदर जो जनरली फेलियर होता है वो होता है पंचिंग शीयर फेलियर, यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए वहीं अगर हमें ये डीप फुटिंग न देकर क्वेश्चन के अंदर बोला जाता कि जो फुटिंग है वो ग्राउंड के ऊपर रेस्ट कर रही है ऑन डेंस सैंड, तो इस कंडीशन के अंदर जो फेलियर होता वो होता जनरल शीयर फेलियर, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A type of estimate which is prepared when additional works or when further developments are required during the progress of work is. Options दिए गए हैं annual repair estimate, supplementary estimate, detailed estimate या फिर एब्स्ट्रैक्ट एस्टिमेट। देखिए एनुअल रिपेयर एस्टिमेट कब बनाया जाता है, जब हमें एनुअली कोई रिपेयर वर्क्स करने हैं, कोई मेंटेनेंस वर्क करने हैं, तो उसके लिए जो हम एस्टिमेट प्रिपेयर करते हैं उसको हम बोलते हैं एनुअल रिपेयर एस्टिमेट। वहीं अगर हम डिटेल्ड एस्टिमेट की बात करें तो जो डिटेल्ड एस्टिमेट होता है वो सबसे एक्यूरेट एस्टिमेट होता है as compare to other estimate. इससे जो रिजल्ट मिलते हैं वो मोर रिलायबल होते हैं, तो ये हमें ध्यान रखना है। और वहीं अगर हम सप्लीमेंट्री एस्टिमेट की बात करें तो ये भी एक टाइप का डिटेल्ड एस्टिमेट ही होता है। तो इसके अंदर क्या होता है कि अगर हमें कोई भी फर्दर डेवलपमेंट्स करवाने हैं तो उसके अंदर हमें कुछ एडिशनल वर्क्स करवाने पड़ेंगे, तो उस टाइम पे जो हम एस्टिमेट प्रिपेयर करेंगे उसको हम बोलते हैं सप्लीमेंट्री एस्टिमेट। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट हो जाएगा। Supplementary estimate is a type of estimate which is prepared when additional works और when further developments are required during the progress of work. तो ये हमें ध्यान रखना है। देखिए कई बार क्वेश्चन के अंदर रिवाइज एस्टिमेट के बारे में पूछ लिया जाता है कि इसको किस कंडीशन के अंदर बनाया जाता है। देखिए अगर हमारे एस्टिमेट्स की जो वैल्यू आई है as compare to sanctioned amount, वो अगर 5% से भी ज्यादा इंक्रीज होकर आ जाती है, यानी कि सैंक्शनड अमाउंट का 105%। अगर एस्टिमेट की वैल्यू इससे भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है तो उस कंडीशन के अंदर हमें रिवाइज एस्टिमेट प्रिपेयर करना पड़ता है। एंड अगर हम एक्सपेंडिचर की बात करें वो सैंक्शन अमाउंट का 10% से भी ज़्यादा इंक्रीज नहीं होना चाहिए, यानी कि सैंक्शन अमाउंट का 110% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर हो जाता है तो उस कंडीशन के अंदर भी हम रिवाइज एस्टिमेट को प्रिपेयर करते हैं। तो ये सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The minimum beam width required for 2 hour of fire exposure as per National Building Code is, options देंगे 100 mm, 280 mm, 200 mm या फिर 150 mm। देखिए सबसे पहले हम फायर एक्सपोजर के लिए जो एनबीसी ने जो इंपॉर्टेंट वैल्यूज दे रखी हैं वो देख लेते हैं। देखिए अगर हम कंक्रीट बीम्स की बात करें तो रीइंफोर्स्ड कंक्रीट के अंदर सिंपली सपोर्टेड, रीइंफोर्स्ड कंक्रीट के लिए कंटिन्यूस बीम एंड अगेन वहीं पे प्री स्ट्रेस कंक्रीट के लिए simply supported, pre stress concrete के लिए कंटिन्यूस बीम्स। और यहाँ पे हमें दे रखी है minimum dimensions in mm excluding finish for fire resistance. यहाँ पे हमें टाइम पीरियड दे रखा है for 30 minute, for 60 minute, 90 minute, 120 minute, 180 minute and 240 minute. तो सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए 2 आवर फायर एक्सपोजर के लिए जो मिनिमम विड्थ हमें प्रोवाइड करनी पड़ेगी वो कितनी हो जाएगी 200 mm। अगर वहीं पे हम सेम बीम के लिए 90 मिनट की बात करें तो वो भी 200 होती है, 60 मिनट की बात करें तो वो भी 200 है और 30 मिनट की बात करें तो वो भी 200 है। यानी कि अप टू 120 मिनट जो मिनिमम विड्थ रखी जाएगी वो 200 mm ही होगी। तो ये था सिंपली सपोर्टेड के लिए। वहीं अगर हम कंटिन्यूस बीम की बात करें तो उस केस के अंदर भी ये जो मिनिमम विड्थ है वो 200 mm ही होती है, तो ये हमें ध्यान रखना है। एंड वहीं अगर फायर एक्सपोजर 2 आवर से ज्यादा हो तो उस कंडीशन के अंदर हमें जो मिनिमम विड्थ है उसको इंक्रीज करना पड़ेगा, 200 की जगह 240 हो जाएगा फॉर 180 मिनट। वहीं 4 घंटे के एक्सपोजर के अंदर 280 mm मिनिमम विड्थ की रिक्वायरमेंट होगी for simply supported beams as well as for continuous beams. तो ये सारी वैल्यूज हमें ध्यान रखनी है, specially up to 120 minute, up to 2 hour exposure 200 mm। यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A turbine develops 500 kilowatt power under a head of 100 meter at 300 RPM. What would be its normal speed under a head of 64 meter? Options दिए गए हैं 240 RPM, 670 RPM, 250 RPM या फिर 550 RPM. देखिए एक टरबाइन है वो 500 किलोवाट की पावर को डेवलप कर रहा है under a head of 100 meter and जो उसकी स्पीड है वो है 300 RPM. But अब हमने क्या किया, जो हेड था उसको डिक्रीज करके 100 से 64 मीटर कर दिया है। तो इस कंडीशन के अंदर हमें स्पीड की वैल्यू बतानी है अंडर 64 मीटर हेड। तो चलिए देखते हैं। देखिए हमारे पास तीन फॉर्मूले हैं for unit speed, unit discharge and unit power. तो ये तीनों हमें ध्यान रखनी है। यूनिट स्पीड के लिए क्या होता है, N U is equal to N divided by under root H, unit discharge Q by under root H, वहीं unit power P by H to the power three by two. तो हमें नॉर्मल स्पीड की वैल्यू निकालनी है, तो हम क्या करेंगे, ये वाला फॉर्मूला यूज कर लेंगे। तो यूनिट स्पीड क्या होती है कि यूनिट हेड के अंदर वो जो टर्बाइन है उसकी नॉर्मल स्पीड क्या होगी, वही उसकी यूनिट स्पीड होगी। यूनिट डिस्चार्ज क्या होगा, अंडर ए यूनिट हेड उस टर्बाइन का डिस्चार्ज कितना होगा, वही उसका यूनिट डिस्चार्ज होगा। और यूनिट पावर क्या होगी, अंडर ए यूनिट हेड वो जो टर्बाइन है वो कितनी पावर डेवलप कर रहा है वही उसकी यूनिट पावर होगी। फॉर द सेम टर्बाइन ये जो तीनों रेशियो है इनकी वैल्यू जो है वो कांस्टेंट होगी। चलिए तो हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको इस तरह से लिख सकते हैं। तो एन वन की जगह हमने लिख दिया है 300 आरपीएम, एच वन की हमने जगह लिख दिया है 100 मीटर एन टू की वैल्यू हमें निकालनी है और एच टू की जगह हमने लिख दिया है 64 मीटर। तो जैसे ही सारी वैल्यूज को पुट करके हमने सॉल्व किया तो हमारे पास एन टू की वैल्यू निकल के आ गई 240 आरपीएम, यानी कि ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। तो सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the buckling stress for a steel column if E is equal to 2 into 10 to the power 5 Newton per mm square and lambda is equal to 180? हमें चार ऑप्शंस दे रखे हैं, 95 न्यूटन पर mm square, 60.92 newton per mm square, 103 newton per mm square, 32 newton per mm square। तो चलिए देखते हैं। देखिए हमें पता है यूलर्स फॉर्मूला क्या होता है, P is equal to pi square E I divide by L square। यहाँ पे P क्या हो जाएगा, बकलिंग लोड की वैल्यू हो जाएगी, I minimum, minimum moment of inertia, और यहाँ पे हम इफेक्टिव लेंथ को यूज करेंगे। देखिए अगर हम स्लेंडरनेस रेशियो की बात करें लेमडा, तो इसको हम लिख सकते हैं L effective divide by R minimum. यहाँ पे आर मिनिमम क्या हो जाएगा, रेडियस ऑफ गायरेशन। और अगर हमें रेडियस ऑफ गायरेशन की वैल्यू निकालनी हो तो उसके लिए हम क्या करते हैं, आई मिनिमम बाय ए। तो यहाँ से अगर हम आई मिनिमम की जो वैल्यू है in terms of R minimum and A निकाल के पुट करेंगे तो इसकी जगह हम लिख सकते हैं pi square E A divide by lambda square. तो ये हमारे पास बकलिंग लोड था, अगर हम इसको एरिया से डिवाइड कर दें तो हमारे पास बकलिंग स्ट्रेस की वैल्यू आ जाएगी। Buckling stress is equal to pi square E by lambda square. Question के अंदर हमें यंग मॉडुलस की वैल्यू दे रखी है, लेमडा की वैल्यू दे रखी है, पाई की जगह हम लिख देंगे 3.14, यंग मॉडुलस की जगह हम लिख देंगे 2 into ten to the power five और लेमडा की जगह हम लिख देंगे 180। तो सारी वैल्यू पुट करके जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास बकलिंग स्ट्रेस की वैल्यू आ जाएगी अप्रोक्सीमेटली 60.9 न्यूटन पर एम स्क्वायर, यानी कि ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। As per IRC the ideal transition curve is, options दिए गए हैं स्पाइरल, लेमनिस्केट, पैराबोला या फिर क्यूबिक पैराबोला। देखिए सबसे पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें देख लेते हैं एज पर आईआरसी। देखिए अगर हम ट्रांजिशन कर्व की बात करें तो उसके लिए जो आइडियल कर्व होता है वो होता है क्लोथॉइड या फिर क्यूबिक स्पाइरल। तो जो ट्रांजिशन कर्व होता है ये हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट के अंदर आता है। वहीं अगर हम सबमिट कर्व की बात करें एंड वेले कर्व की बात करें तो ये दोनों किस में आते हैं, ये वर्टिकल अलाइनमेंट के अंदर आते हैं। तो सबमिट कर्व के लिए जो हमारे पास आइडियल कर्व होता है वो होता है सर्कुलर कर्व, एंड वहीं अगर हम वेले कर्व्स की बात करें तो उसके अंदर जो आइडियल कर्व होता है वो होता है स्क्वायर पैराबोला। तो ये सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। तो इस क्वेश्चन के अंदर हमसे ट्रांजिशन कर्व के बारे में पूछा गया था, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, स्पाइरल, यानी कि ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए कई बार क्वेश्चंस में पूछा जाता है कि सबमिट कर्व के लिए आइडियल कर्व तो सर्कुलर होता है, लेकिन हम प्रैक्टिकली कौन सा कर्व प्रोवाइड करते हैं तो वो हम कर, करते हैं पैराबोला कर्व हम वहां पे प्रोवाइड करते हैं। तो ये हमें ध्यान रखना है, आइडियल कर्व सर्कुलर होता है लेकिन जो प्रीफर्ड कर्व होता है वो होता है पैराबोला। और सबमिट कर्व के अंदर सर्कुलर कर्व ही आइडियल कर्व क्यों होता है, क्योंकि इसके अंदर जो लाइन ऑफ साइट होती है वो सभी पॉइंट्स के लिए सेम होगी, कांस्टेंट होगी। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Chlorosis is a term which denotes, options देंगे reduction in chlorophyll, dropping of leaves, downward curvature of the leaf, killing of tissue. देखिए क्लोरोसिस क्या होता है, ये टर्म यूज की जाती है जब लीव्स के अंदर क्लोरोफिल की जो जो मात्रा है वो कम हो जाती है, तो लीव्स के अंदर अगर क्लोरोफिल की डेफिशिएंसी हो जाती है तो उसकी वजह से क्या होगा, जो लीव्स हैं वो क्लोरोफिल की वजह से उनका कलर जो होता है वो ग्रीन होता है। अगर इसकी डेफिशिएंसी हो जाती है तो जो लीव्स हैं वो वो येलो होना चालू हो जाती हैं, उनका जो कलर है वो वो येलोइश, वो पेल होना शुरू हो जाता है। तो इसका मतलब ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। एंड क्लोरोफिल की डेफिशिएंसी के बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। अगर ट्री को प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल रहे हैं फ्रॉम the ground, अगर ट्री की रूट्स हैं वो भी अगर डैमेज हो गई हैं तो वो भी इसका रीजन हो सकता है। पुअर ड्रेनेज, हाई एल्कनिटी, तो ये बहुत सारे कारण हो सकते हैं, तो ये हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The effective length ratio for columns with both ends fixed is 3.5, 2 या फिर 1.2। चलिए देखते हैं। देखिए अगर दोनों एंड हिंज्ड होते हैं तो उस केस के अंदर हम जो थियोरेटिकल वैल्यू लेते हैं इफेक्टिव लेंथ की वो L होती है। अगर एक एंड हिंज हो जाए एंड दूसरा एंड फिक्स्ड हो तो उस केस में L by under two. अगर दोनों एंड फिक्स्ड हो जाते हैं तो उस केस में L by two. और यही हमसे क्वेश्चन के अंदर पूछा गया था बोथ एंड फिक्स्ड, तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। L effective is equal to L by two या फिर L effective by L is equal to one by two. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In theories of failure, which theory states that no shear stresses and shearing strains will be present anywhere in the block but only volume changes? Options दिए गए हैं Prandtl's theory, gas theory, distortion energy theory या फिर सेंट वेनेंट थ्योरी। तो हमारे पास डिफरेंट फेलियर थ्योरीज हैं, तो उनके अंदर हमें बताना है कि ऐसी कौन सी थ्योरी है जो ये बोलती है कि उस ब्लॉक के अंदर कोई भी शेयरिंग स्ट्रेसेस नहीं आएंगे, ना ही उसके अंदर कोई भी शेयरिंग स्ट्रेन्स आएंगे, वहां पे ओनली वॉल्यूम चेंजेस होंगे। तो उस थ्योरी को हम बोलते हैं डिस्टोर्शन एनर्जी थ्योरी, यानी कि ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए डिस्टोर्शन एनर्जी थ्योरी को हम maximum shear strain energy theory भी बोलते हैं। देखिए साथ ही साथ इसको ह्यूबर्स थ्योरी भी बोलते हैं एंड इसी को ही हम von Mises and Hencky theory भी बोलते हैं। तो ये बातें भी हमें ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The extent of bacterial removal in slow sand filter is, options दिए हैं 98 to 99%, 80 to 85%, 65 to 70% या फिर 72 to 75%। देखिए जो स्लो सैंड फिल्टर होते हैं they can remove bacteria up to 98 to 99% and वहीं अगर हम रैपिड सैंड फिल्टर्स की बात करें तो उनकी जो बैक्टीरिया रिमूवल की जो एफिशिएंसी होती है as compare to slow sand filter वो कम होती है and it ranges between 80 to 90%। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। हमसे क्वेश्चन के अंदर स्लो सैंड फिल्टर के बारे में पूछा गया था, तो स्लो सैंड फिल्टर के लिए बैक्टीरियल रिमूवल एफिशिएंसी कितनी होगी, 98 टू 99, यानी कि ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A simply supported beam carries a uniformly distributed load of 8 kilonewton per meter over a whole span of 3 meter. What will be the maximum bending moment of the beam? हमें चार ऑप्शंस दे रखे हैं, चलिए देखते हैं। देखिए इस तरह से हमें एक सिंपली सपोर्टेड बीम दे रखा है जिसके ऊपर 8 किलोन्यूटन पर मीटर का यूडीएल एक्ट कर रहा है, स्पान दे रखा है हमें 3 मीटर। तो हमें क्वेश्चन में पूछा गया है कि मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू कितनी होगी। तो सिंपली सपोर्टेड बीम के ऊपर अगर यूडीएल एक्ट कर रहा हो तो उस कंडीशन में जो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट आता है वो कहाँ पे आता है, सेंटर पे, और उसकी वैल्यू होती है W L square divide by eight. तो डब्ल्यू हमें दे रखा है एट किलोन्यूटन पर मीटर, लेंथ हमें दे रखी है स्पान की थ्री मीटर। तो सारी वैल्यू पुट करके जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू आ जाएगी नाइन किलोन्यूटन मीटर, यानी कि ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The moment of inertia of a circle about centroid x axis is, हमें चार ऑप्शंस दे रखे हैं, B H four divide by twelve, B D four divide by sixty four, pi D four divide by sixty four, B D cube divide by twelve. देखिए इस तरह से एक सर्कल है जिसकी रेडियस है आर और उसका जो डायमीटर है वो है डी। अगर उसके लिए हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई की वैल्यू की बात करें तो वो होता है पाई डी की power four divide by sixty four. तो कोई भी एक्सिस जो सेंट्रोइड से पास हो रही है सर्कल के लिए, तो उन सभी के लिए जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है वो सेम होता है पाई डी की power four divide by sixty four. यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए वहीं अगर हमसे सर्कल के लिए पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बारे में पूछा जाए तो वो क्या होता है, I X X plus I Y Y. Circle के लिए ये दोनों वैल्यू बराबर होती हैं तो हम पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए क्या करेंगे, इसको टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, पाई डी की power four divide by thirty two. तो कई बार हमसे ये भी एग्जाम्स में डायरेक्टली पूछा जाता है तो ये भी हमें ध्यान रखना है। एंड वहीं अगर हमसे सेक्शनल मॉडुलस जेड के बारे में पूछा जाए फॉर सर्कल तो वो होता है moment of inertia divide by Y. तो आई की जगह हम लिख देंगे पाई डी की power four divide by sixty four and divided by, तो वाई की जगह हम क्या लिख देंगे आर, जिसको हम लिख सकते हैं डी बाई टू। तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो जेड की वैल्यू क्या निकल के आ जाएगी, पाई डी की power three divide by thirty two. तो ये भी हमें ध्यान रखना है कि जो सेक्शनल मॉडुलस जेड होता है उसकी वैल्यू होती है पाई डी की power three divide by thirty two, लेकिन जो पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है उसकी वैल्यू होती है पाई डी की power four divide by thirty two. तो इन दोनों के अंदर कंफ्यूज नहीं होना है। देखिए अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछा जाए फॉर रेक्टेंगुलर सेक्शन तो उसके लिए इसकी वैल्यू होती है B D cube divide by twelve, जहाँ पे बी हो जाएगा इसकी विड्थ एंड डी हो जाएगा डेप्थ। देखिए ये होता है जब ये जो एक्सिस है एक्स एक्स ये इसके सेंट्रोइड से पास हो रही हो। देखिए वहीं अगर हमसे इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया की वैल्यू पूछी जाए तो उसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे हम, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, आई ए ए को लिख सकते हैं हम I X X plus A into D square. I axis होगा जो सेंट्रोइड से पास होने वाली जो एक्सिस है उसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना था, B D cube divided by twelve. यहाँ पे ए है एरिया, तो यहाँ पे एरिया क्या हो जाएगा बी इंटू डी, रेक्टेंगल का एरिया हो गया। और यहाँ पे जो डी है ये है डिस्टेंस, तो इन दोनों एक्सिस के बीच की जो डिस्टेंस है इसको अगर मैं कैपिटल डी से रिप्रेजेंट करूं तो ये क्या हो जाएगा स्मॉल डी डिवाइड बाई टू। तो यहाँ पे हम मैं लिख सकता हूँ D square divide by four. तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो हमारे पास निकल के आ जाएगा B D cube divide by three. तो ये भी हमें ध्यान रखना है। एंड अगर हमसे ट्रायंगुलर सेक्शन के बारे में पूछा जाए, यहाँ पे कहीं पे सेंट्रोइड होगा तो आई एक्सिस क्या हो जाएगा B D cube divide by thirty six. And इसके अंदर भी अगर हमें इस एक्सिस के अबाउट निकालना हो मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा तो उसको हम कैसे निकालेंगे, I A A is equal to I X X plus again A into D square B D cube divide by thirty six plus triangle का एरिया क्या होता है one by two into B D, और ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी एच बाई थ्री, तो यहाँ पे हम लिख देंगे into H square by nine. इसको जब हम सोल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा B D cube divided by twelve. तो ये भी हमें ध्यान रखना है कि आई एक्सिस जो होगी इसके सेंट्रोइड से पास होने वाली एक्सिस है उसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा B D cube divided by thirty six, और इसके बेस से पास होने वाली जो एक्सिस होगी उसके अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा वो होगा B D cube divided by twelve. तो ये भी हम ध्यान में रख सकते हैं। तो ये वैल्यू जो ऑप्शन फोर के अंदर हमें दे रखी है, ये वैल्यू हमें ये दे रखी है। देखिए ऑप्शन जो वन एंड ऑप्शन जो टू है ये तो पॉसिबल ही नहीं है मोमेंट ऑफ इनर्शिया की वैल्यूज, क्योंकि जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है उसकी जो यूनिट्स होती हैं वो होती हैं M M to the power four या फिर मीटर की पावर फोर, और यहाँ पे इनकी अगर हम यूनिट निकालेंगे तो एम एम फाइव आएगी जो कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया की यूनिट नहीं होती है। तो इन दोनों को तो हम वैसे ही क्रॉस कर सकते हैं। चलिए तो सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Grade compensation is provided in the case of options देखें, increase in resistance to traction due to horizontal curve and gradient, increase in the resistance to traction due to horizontal curve, increase in the resistance to traction due to gradient, decrease in the resistance to traction due to gradient. चलिए इस क्वेश्चन को करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें हम देख लेते हैं। देखिए इस तरह से कोई व्हीकल है तो वो इस डायरेक्शन के अंदर अगर वो मूव कर रहा है तो इस व्हीकल के लिए अगर ट्रैक्शन फोर्स को अगर हम टी बोलें तो अगर अभी इस व्हीकल को टर्न करना होगा तो इस डायरेक्शन के अंदर ट्रैक्शन फोर्स क्या आ जाएगा, इसके बीच में यहाँ पे एंगल थीटा बन रहा हो तो ये कितना हो जाएगा टी कॉस थीटा। देखिए अगर मान लिया इस तरह से कोई यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल कर्व है और यहाँ पे एक व्हीकल को हॉरिजॉन्टल कर्व के अलोंग यहाँ पे मूव करना है तो इसकी वजह से क्या होगा, इस कर्व की वजह से यहाँ पे एक कर्व रेजिस्टेंस आएगा। अगर हम इस कर्व रेजिस्टेंस की वैल्यू को कैलकुलेट करना चाहें तो क्या हो जाएगी, T minus T cos theta. तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई व्हीकल किसी कर्व के अलोंग मूव करेगा तो उस हॉरिजॉन्टल कर्व के कारण उसका जो ट्रैक्शन फोर्स है वो डिक्रीज हो जाएगा due to increase in curve resistance due to horizontal curve. देखिए अगर किसी लोकेशन के ऊपर इस हॉरिजॉन्टल कर्व के साथ साथ इस तरह से ग्रेडियंट भी प्रोवाइड कर रखी हो तो इस ग्रेडियंट के कारण भी वहां पे ट्रैक्शन के अंदर रेजिस्टेंस आएगा। तो अगर ऐसी कोई कंडीशन आती है जहां पे ग्रेडियंट के कारण और हॉरिजॉन्टल कर्व के कारण दोनों के कारण ट्रैक्शन के अंदर रेजिस्टेंस आ रहा हो तो उस कंडीशन के अंदर हम क्या करते हैं कि जो हमने यहाँ पे ग्रेडियंट प्रोवाइड कर रखी है इसके अंदर कुछ कंपनसेशन कर देते हैं। तो ऐसी कंडीशन के अंदर हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो हमने ग्रेडियंट प्रोवाइड कर रखी है, मान लिया कि हमने पहले इतनी ग्रेडियंट यहाँ पे प्रोवाइड करनी थी तो हम इस ग्रेडियंट को थोड़ा कम कर देते हैं। तो ये जितना ग्रेडियंट हमने कम किया है इसी को हम बोलते हैं ग्रेड कंपनसेशन। तो ये ग्रेड कंपनसेशन की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, एज पर आईआरसी ये होती है 30 plus R divide by R percent. तो जो भी हमने ग्रेडियंट हमें दे रखी है उसके अंदर आर रेडियस का जो भी कर्व है उसके कारण जो ग्रेड कंपनसेशन होगा वो इतना होगा एंड इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू होती है वो लिमिट कर दी गई है 75 डिवाइड बाय आर परसेंट, यानी कि इसको कैलकुलेट करने पे जितना भी ग्रेड के अंदर कंपनसेशन आएगा उसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है वो 75 डिवाइड बाय आर परसेंटेज से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर ज्यादा हो जाती है तो हम ये जो मैक्सिमम वैल्यू है इतना ही ग्रेड कंपनसेशन करेंगे। देखिए इसके साथ साथ हमें एक और बात ध्यान रखनी है कि अगर जो ग्रेडियंट है वो लेस देन इक्वल टू 4% होती है तो उस कंडीशन के अंदर हम वहां पे कोई भी ग्रेड कंपनसेशन नहीं लगाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अगर ग्रेडियंट 4% से कम हो वहां पे जो एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस आ रहा था वो नेग्लिजिबल होता है, तो उस कंडीशन के अंदर वहां पे कोई भी ग्रेड कंपनसेशन नहीं करते हैं। तो फॉर सपोज अगर आपको क्वेश्चन के अंदर 4% ग्रेडियंट दे रखी हो, आपने वो formula 30 plus R by R का फॉर्मूला लगा के आपने निकाल लिया कि 1.5% आपका ग्रेड कंपनसेशन आ रहा है, तो आप 4 में से 1.5 को माइनस करेंगे तो कितना आएगा 2.5%। अभी वहां पे हम 2.5% ग्रेडियंट प्रोवाइड करेंगे, लेकिन ये गलत होगा, वहां पे अभी भी 4% ही हमें ग्रेडियंट प्रोवाइड करनी है क्योंकि ये जो ग्रेड कंपनसेशन होगा इसको अप्लाई नहीं करना है अगर ग्रेडियंट आपकी 4% यहाँ पर इससे कम हो, तो ये आप ध्यान रखें। देखिए इस क्वेश्चन का जो आंसर आंसर की के अंदर दे रखा है वो है ऑप्शन जो 3 है उसको करेक्ट कर रखा है, increase in resistance to traction due to gradient. लेकिन अभी हमने देखा कि जो रेजिस्टेंस आता है इन ट्रैक्शन वो हॉरिजॉन्टल कर्व एंड ग्रेडियंट इन दोनों की वजह से आता है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए ऑप्शन जो 1। चलिए तो सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
A surveyor measured the distance between two points on the plan drawn to scale 1 centimeter is equal to 40 meter and the result was 468 meter. Later, however, he discovered that he used a scale of 1 centimeter is equal to 20 meter. Find the true distance between the two points. Options में दिए गए हैं 936 मीटर, 1023 मीटर, 220 मीटर या फिर 451 मीटर। देखिए, एक सर्वेयर ने डिस्टेंस मेजर की बिटवीन टू पॉइंट्स, तो जो मेजरमेंट किया वो किया है एक प्लान के ऊपर जिसको ड्रॉ किया गया था on a scale 1 centimetre is equal to 40 metre. तो जब उसने डिस्टेंस मेजर की तो उसके पास जो रिजल्ट आया वो आया कि दो पॉइंट्स के बीच के अंदर जो डिस्टेंस है वो है 468 मीटर। लेकिन बाद में उसको पता चला कि उसने जो डिस्टेंस मेजर करने के लिए जो स्केल यूज किया है वो है 1 centimetre is equal to 20 metre, लेकिन जो एक्चुअल के अंदर जो प्लान ड्रॉ किया गया था वो था 1 सेंटीमीटर is equal to 40 metre. तो इसके अकॉर्डिंग जो उसने ये जो डिस्टेंस मेजर करी है वो क्या होगी, अभी इनकरेक्ट हो जाएगी। अगर हमें ट्रू डिस्टेंस फाइंड करनी है तो वो कैसे होगी? देखिए, अगर हमें करेक्ट लेंथ निकालनी होती है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, representative factor of wrong scale divide by R F of correct scale, और इसको हम मल्टीप्लाई कैसे कर देंगे जो हमने लेंथ को मेजर किया है। देखिए, जो हमें स्केल दे रखा है ये दे रखा है इंजीनियर स्केल, तो इसको अगर हमें रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर के अंदर कन्वर्ट करना हो तो हमें क्या करना पड़ेगा। देखिए, अगर इस 20 मीटर को सेंटीमीटर के अंदर कन्वर्ट करना हो तो ये क्या हो जाएगा 2000 सेंटीमीटर, यानी कि इसका आरएफ क्या हो जाएगा 1/2000, वहीं इसका आरएफ क्या हो जाएगा 1/4000। तो हमने क्या किया, रॉन्ग स्केल का RF divided by correct scale का आरएफ, और इससे जो लेंथ हमने मेजर की थी उसको यहाँ पे लिख दिया। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास करेक्ट डिस्टेंस आ जाएगी बिटवीन टू पॉइंट्स, यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The size of cavity walls generally vary from, options दिए गए 1 to 10 centimetre, 30 to 34 centimetre, 15 to 25 centimetre या फिर 16 टू 20 सेंटीमीटर। देखिए, कैविटी वॉल की अगर हम बात करें या फिर होलो वॉल की बात करें तो इसके अंदर यहाँ पे इस तरह से दो वॉल्स होती हैं और इन दोनों वॉल्स के बीच के अंदर हम एक कैविटी को छोड़ देते हैं, एक होलो स्पेस को छोड़ देते हैं। तो इससे क्या होता है कि ये जो कैविटी है ये क्या करती है, ये थर्मल इंसुलेशन का काम करती है। अगर मान लो ये आउटर सरफेस है, यहाँ पे बारिश हो जाती है तो इसकी वजह से जो मॉइस्चर है वो इस वॉल तक नहीं पहुंचेगा, तो ये भी इसका बेनिफिट हो जाएगा। देखिए, इस कैविटी वॉल के अंदर ये जो दोनों वॉल्स होती हैं इनको हम बोलते हैं लीव्स या फिर इनको स्किन भी बोलते हैं। देखिए, एक IS code होता है IS 22121991, तो ये जो IS code है ये है ब्रिक वर्क्स का IS code है। इसके अंदर इस कैविटी वॉल की थिकनेस के बारे में बोला गया है कि इस कैविटी वॉल की जो कैविटी होती है इसकी थिकनेस रखी जाती है 4 सेंटीमीटर टू 8 सेंटीमीटर कैविटी का साइज होना चाहिए। तो साइज ऑफ कैविटी वॉल न होकर अगर हम इसको साइज ऑफ कैविटी अगर कंसीडर करें तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन जो 1 है इसको करेक्ट कर सकते हैं। तो ये हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Find the CBR value at 2.5 mm penetration. The load sustained by the specimen at 2.5 mm penetration is 64.6 kg and the load sustained by standard at 2.5 mm penetration level is 1370 kg. Options दिए गए 8.4%, 2.1%, 4.7% या फिर 10.3%। देखिए CBR value के बारे में हमें बताना है। पेनिट्रेशन हमें दे रखा है 2.5 mm पेनिट्रेशन, तो जब हम उस पर लोड अप्लाई करते हैं तो 2.5 mm पेनिट्रेशन के करस्पॉन्डिंग लोड की वैल्यू कितनी आती है, 64.6 केजी। वहीं अगर हम स्टैंडर्ड लोडिंग की बात करें फॉर 2.5 mm पेनिट्रेशन तो वो होती है 1370 केजी। तो चलिए देखते हैं। देखिए अगर हम सीबीआर वैल्यू की बात करें तो वो क्या होती है, वो होती है corrected load value divide by standard load. अगर उसका हम परसेंटेज निकालेंगे तो हमारे पास सीबीआर की वैल्यू आ जाएगी। हमारे पास लोड की वैल्यू दे रखी है 64.6 केजी, स्टैंडर्ड लोड की वैल्यू दे रखी है 1370 केजी। इसको जब हम सोल्व करेंगे तो हमारे पास सीबीआर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 4.7%, यानी कि ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए 2.5 mm पेनिट्रेशन के लिए ये जो लोड की वैल्यू हमें दे रखी है 1370 केजी, तो इसको हमें ध्यान रखना है। वहीं अगर 5 mm पेनिट्रेशन के लिए स्टैंडर्ड लोड की वैल्यू पूछी जाए तो वो कितनी होती है, 2055 केजी, तो ये भी आप ध्यान रखें। देखिए ये तो थी लोड की वैल्यू। अगर हमें प्रेशर की वैल्यू पूछी जाए तो 2.5 mm पेनिट्रेशन के लिए जो स्टैंडर्ड प्रेशर की वैल्यू होती है 70 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, एंड वहीं 5 mm पेनिट्रेशन के लिए स्टैंडर्ड लोडिंग प्रेशर की जो वैल्यू होती है वो होती है 105 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A real fluid in which the shear stress is directly proportional to the rate of shear strain is known as. Options देखें, non-Newtonian fluid, Newtonian fluid, ideal fluid या फिर आइडियल प्लास्टिक फ्लूइड। देखिए अगर shear stress is directly proportional to rate of shear strain तो इस तरह के फ्लूइड को हम बोलते हैं न्यूटोनियन फ्लूइड। तो यहाँ पे हम इस प्रोपोर्शनल साइन को हटाकर म्यू का यूज कर सकते हैं। म्यू क्या होता है, विस्कोसिटी। देखिए वहीं अगर हम इसका कर्व प्लॉट करें between shear stress and rate of shear strain, देखिए अगर ये लाइन जो है इस तरह से स्ट्रेट लाइन आती है तो इसका जो स्लोप होगा ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, म्यू को। तो इस तरह के फ्लूइड को हम बोलते हैं न्यूटोनियन फ्लूइड। देखिए अगर ये लाइन स्ट्रेट ना होकर इस तरह से कोई भी कर्व लाइन आती है तो इस तरह के फ्लूइड को हम बोलते हैं नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड, क्योंकि ये जो फ्लूइड होते हैं ये न्यूटन के लॉ को फॉलो नहीं करते हैं। देखिए अगर हम यहाँ पे कोई इस तरह से एक लाइन को प्लॉट करें, स्ट्रेट लाइन को, तो इस तरह की ये जो लाइन है ये लाइन रिप्रेजेंट करेगी बिंगम प्लास्टिक फ्लूइड को। तो बिंगम प्लास्टिक फ्लूइड को हम क्या बोलते हैं, आइडियल प्लास्टिक फ्लूइड भी बोल सकते हैं। तो इनके अंदर क्या होता है कि ये जो लाइन है ये जीरो से स्टार्ट ना होकर यहाँ पे एक मिनिमम शियर स्ट्रेस की वैल्यू पे शुरू होगी। इसका मतलब ये ऐसे फ्लूइड जो फ्लो होने से पहले उनको एक मिनिमम शियर स्ट्रेस की वैल्यू हमें प्रोवाइड करनी पड़ती है, उसके बाद ही वो फ्लो होना शुरू करते हैं एंड उसके बाद वो as a Newtonian fluid act करना शुरू कर देते हैं। तो इस तरह के जो फ्लूइड होते हैं इनको हम बोलते हैं बिंगम प्लास्टिक फ्लूइड या फिर आइडियल प्लास्टिक फ्लूइड। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। देखिए ये जो अगर लाइन किसी फ्लूइड के लिए इस तरह से अगर कोई लाइन आती है तो ये लाइन रिप्रेजेंट करती है आइडियल फ्लूइड्स को, जिनके लिए विस्कोसिटी क्या होती है, जीरो होती है। वहीं अगर हम यहाँ पे ये एक वर्टिकल लाइन बनाएं तो ये जो लाइन रिप्रेजेंट करती है ये करती है सॉलिड्स को, क्योंकि उनके अंदर शियर स्ट्रेस अप्लाई करने पे फ्लो नहीं होगा क्योंकि वो एक रिजिड बॉडी होगी। चलिए तो सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। तो हमसे सिंपली पूछा गया था कि shear stress directly proportional to rate of shear strain, तो, तो ये क्या है, न्यूटन्स लॉ है। जो न्यूटन्स लॉ को फॉलो करते हैं उन फ्लूइड्स को हम बोलते हैं न्यूटोनियन फ्लूइड, यानी कि ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
What is the modular ratio of M25 grade of concrete having compressive stress sigma CBC of 8.5 megapascal? चार ऑप्शंस दिए गए 15.63, 14.39, 10.98 या फिर 12.04। देखिए हमें मॉडुलस रेशियो M की वैल्यू निकालनी है। M25 ग्रेड का हमें कंक्रीट दे रखा है जिसके अंदर कंप्रेसिव स्ट्रेस की वैल्यू क्या है 8.5 मेगापास्कल। तो देखते हैं, देखिए मॉडुलस रेशियो M क्या होता है 280 डिवाइड बाय 3 सिग्मा CBC। तो कंप्रेसिव स्ट्रेस की वैल्यू हमें दे रखी है क्वेश्चन के अंदर 8.5 मेगापास्कल। तो यहाँ पे 8.5 को पुट करके जब हम इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास मॉडुलस रेशियो M की वैल्यू आ जाएगी 10.98, यानी कि ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट हो जाएगा। तो हमें ये मॉडुलस रेशियो का जो फॉर्मूला है इसको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the flexural strength of M20 grade concrete? Options देखें 1.27 megapascal, 4.27 megapascal, 3.13 megapascal या फिर 4.56 मेगापास्कल। तो चलिए देखते हैं। देखिए फ्लेक्सरल स्ट्रेंथ के लिए हम क्या करते हैं, हमें ये फॉर्मूला दे रखा है I code 456 2000 के अंदर। यहाँ पे एफ सी की क्या हो जाएगा, करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ हो जाएगी किसकी, जो कंक्रीट का ग्रेड हमें दे रखा है 20 न्यूटन पर एम स्क्वायर। तो यहाँ पे एफ सी के की वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास फ्लेक्सरल स्ट्रेंथ कितनी आ जाएगी 3.13 मेगापास्कल, यानी कि ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। As per IS 800 for a nominal diameter of 12 mm bolt, the diameter of the hole provided should be. Options दिए हैं 24 mm, 13 mm, 15 mm या फिर 20 mm। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि IS 800 2007 के अंदर जो कि स्टील का कोड है उसके अंदर क्या वैल्यूज दे रखी हैं। देखिए अगर हमें साइज ऑफ होल निकालना हो तो उसके लिए हम क्या करते हैं, नॉमिनल डायमीटर होता है जो फास्टनर का, उसके अंदर हम क्लियरेंस की वैल्यू ऐड कर देते हैं। तो हमारे पास जो स्टैंडर्ड क्लियरेंस की वैल्यू जो है वो डिफरेंट डिफरेंट दे रखी है as per nominal diameter of the fastener. तो अगर फास्टनर या फिर जो बोल्ट है उसका नॉमिनल डायमीटर हमारे पास 12 mm टू 40 mm हो तो उसके लिए जो स्टैंडर्ड क्लियरेंस की वैल्यू होती है वो होती है 1 mm। वहीं 16 mm से लेकर 24 mm के बीच के अंदर अगर नॉमिनल डायमीटर हो किसका, बोल्ट का, तो उसके लिए जो स्टैंडर्ड क्लियरेंस की वैल्यू होती है वो होती है 2 mm। वहीं अगर नॉमिनल डायमीटर 24 से बड़ा हो जाए तो उस कंडीशन के अंदर स्टैंडर्ड क्लियरेंस की वैल्यू होती है 3 mm। तो हमें क्वेश्चन के अंदर 12 mm का बोल्ट दे रखा है तो वो इस रेंज के अंदर आएगा। उसके अंदर हम स्टैंडर्ड क्लियरेंस की वैल्यू कितनी ऐड कर देंगे 1 mm, यानी कि डाया ऑफ होल कितना हो जाएगा 13 mm। तो ये सारी वैल्यूज हमें ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the magnetic declination at a place if the bearing of the sun at noon is 184 degree? देखिए हमें मैग्नेटिक डिक्लिनेशन की वैल्यू निकालनी है एट अ प्लेस, उसके अंदर हमें जो मैग्नेटिक बियरिंग की वैल्यू दे रखी है वो दे रखी है 184 डिग्री। देखिए वहीं अगर ट्रू बियरिंग की अगर हम बात करें फॉर सन एट नून तो वो कितनी होती है, या तो वो 0 डिग्री होगी या फिर वो 180 डिग्री होगी। तो ये डिपेंड करता है कि नॉर्थ के अंदर है या साउथ के अंदर। तो हम क्या लिखते हैं, true bearing is equal to magnetic bearing plus minus magnetic declination. तो हम प्लस साइन को यूज कब करते हैं, जब हमारी जो लाइन होती है वो ईस्ट के अंदर आती है, और वहीं वेस्टिंग हो तो हम माइनस साइन यूज करते हैं। तो ट्रू बियरिंग क्या हो जाएगी 180 degree, magnetic bearing 184 degree, magnetic declination की वैल्यू हमें निकालनी है। तो मैग्नेटिक डिक्लिनेशन क्या हो जाएगा 180 माइनस 184 यानी कि माइनस फोर डिग्री आ जाएगा। तो इसकी जगह हम लिख सकते हैं 4 डिग्री वेस्ट, यानी कि ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
मैच द फॉलोइंग, एक जगह पे हमें टर्बाइन दे रखे हैं, दूसरी जगह में टाइप ऑफ फ्लो दे रखे हैं। Kaplan turbine, Pelton turbine, modern Francis turbine और जो टाइप ऑफ फ्लो है tangential flow, mixed flow, axial flow. देखिए जो कापलान टर्बाइन है ये एक एक्सियल फ्लो टर्बाइन है। वहीं अगर हम पेल्टन व्हील टर्बाइन की बात करें तो ये एक टेंजेंशियल फ्लो टर्बाइन है। वहीं जो मॉडर्न फ्रांसिस टर्बाइन है ये एक मिक्स्ड फ्लो टर्बाइन है। यानी कि हमारा आंसर क्या हो जाएगा 3 1 2, यानी कि ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट हो जाएगा। तो ये हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If the modulus of subgrade reaction of soil is 20 kg per centimeter cube when tested with a 30 centimeter diameter plate, then the corrected modulus of subgrade reaction for the standard diameter plate will be in kg per centimeter cube. हमें चार ऑप्शंस दिए हैं 10, 12, 8, 16। देखिए सबसे पहले मॉडुलस ऑफ सबग्रेड के बारे में देख लेते हैं। इसको रिप्रेजेंट किया जाता है स्मॉल के, ये होता है P divide by delta. देखिए यहाँ पे जो P होता है ये होता है pressure on plate in kg per centimetre square. यहाँ पे जो डेल्टा होता है ये होता है डिफ्लेक्शन और इसकी वैल्यू ली जाती है 0.125 सेंटीमीटर। तो जो मॉडुलस ऑफ सबग्रेड रिएक्शन होता है इसके लिए करस्पॉन्डिंग डिफ्लेक्शन की वैल्यू अगर हमसे पूछी जाए तो वो होती है 0.125 सेंटीमीटर, जिसको हम 1.25 mm भी लिख सकते हैं। तो ये हमें ध्यान रखना है। देखिए क्वेश्चन के अंदर हमें बोला गया है कि हमारे पास जो के की वैल्यू आई है वो आई है 20 kg पर सेंटीमीटर क्यूब। जब हमने जो टेस्ट किया है उसके अंदर हमने जो प्लेट ली थी उसका डायमीटर है 30 सेंटीमीटर, लेकिन जो स्टैंडर्ड कंडीशन के लिए जब हम टेस्ट करते हैं तो प्लेट का डायमीटर लिया जाता है 75 सेंटीमीटर। तो अगर हमने स्मॉल डायमीटर यूज किया है तो हमें इसके लिए एक जो के की वैल्यू आई है इसको एज पर स्टैंडर्ड डायमीटर के लिए हमें करेक्ट करना पड़ेगा। देखिए इसके लिए हम क्या करते हैं, K one A one is equal to K two A two. K one की जगह twenty K G per centimetre cube, A one की जगह थर्टी सेंटीमीटर, के टू की वैल्यू हमें निकालनी है और ए टू की जगह हमने जो स्टैंडर्ड डायमीटर है प्लेट का 75 सेंटीमीटर वो लिख दिया है। इसको जब हम सोल्व करेंगे तो हमारे पास के टू की वैल्यू निकल के आ जाएगी eight K G per centimetre cube, यानी कि ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट हो जाएगा। तो ये हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The minimum stripping time required for removal of props for slab spanning up to 4.5 metre is. हमें चार ऑप्शंस दे रखे हैं, 14 डेज, 7 डेज, 10 डेज या फिर 3 डेज। देखिए सबसे पहले जो IS code ने फॉर्मवर्क को रिमूव करने के लिए जो मिनिमम टाइम की वैल्यूज दे रखी हैं वो हम देख लेते हैं। टाइम ऑफ फॉर्मवर्क दे रखा है और यहाँ पे minimum period before striking formwork ये दे रखा है। तो ये वैल्यूज कहाँ से हमने ली हैं, जो प्लेन एंड रीइंफोर्स्ड कंक्रीट के लिए हमारे पास जो IS code है IS 456 2000। देखिए अगर कोई भी वर्टिकल फॉर्मवर्क प्रोवाइड कर रखा है to the column, to the walls और टू दी बीम्स, उसके लिए जो मिनिमम टाइम पीरियड होता है फॉर्मवर्क को रिमूव करने का वो होता है 16 टू 24 आवर्स। तो ये हमें ध्यान रखना है। देखिए इस तरह से हम पैनल्स प्रोवाइड करते हैं स्लैब्स के नीचे या फिर बीम्स के नीचे, जिनको हम बोलते हैं सॉफिट फॉर्मवर्क्स। और इन इन फॉर्मवर्क्स को सपोर्ट करने के लिए हमने इस तरह से इनके नीचे प्रॉप्स लगा रखे होते हैं। तो जब हमें सॉफिट फॉर्मवर्क को रिमूव करना होता है तो हम क्या करते हैं, ये जो प्रॉप्स होते हैं इनको थोड़ा सा लूज कर देते हैं और इन पैनल्स को रिमूव कर देते हैं। और उनको रिमूव करने के इमीडिएटली बाद ही हम ये जो प्रॉप्स हैं इनको रीफिक्स कर देते हैं ताकि जो भी हमारा जो बीम है या फिर जो भी स्लैब है उनको प्रॉपर सपोर्ट मिलती रहे, लेकिन जो स्लैब है उसको proper moisture and proper air मिले ताकि वो अच्छे से अपनी स्ट्रेंथ को गेन कर सके। इसलिए हम उसके नीचे से पैनल्स को पहले जल्दी रिमूव कर देते हैं, लेकिन प्रॉप्स को हम दोबारा से रिफिक्स कर देते हैं और प्रॉप्स को कुछ टाइम बाद रिमूव किया जाता है। तो जो हमने सॉफिट फॉर्मवर्क प्रोवाइड कर रखा है टू स्लैब, उसके लिए मिनिमम टाइम पीरियड होता है थ्री डेज एंड कंडीशन क्या है, प्रॉप्स को हमें दोबारा से रिफिक्स कर देना है immediately after removal of formwork. वहीं सॉफिट फॉर्मवर्क की हम बात करते हैं फॉर द बीम्स, तो उसके लिए मिनिमम टाइम पीरियड होता है सेवन डेज। अभी जो हमने प्रॉप्स को यहाँ पे रिफिक्स किया था, तो स्लैब के केस के अंदर हमने प्रॉप्स को जो रिफिक्स किया था उनको अभी रिमूव करने का टाइम आ गया है। अगर स्पान जो है साढ़े चार मीटर तो हम सेवन डेज के बाद उसको रिमूव कर सकते हैं। अगर स्पान जो है साढ़े चार मीटर से ज़्यादा है स्लैब का, तो उस कंडीशन के अंदर हम जो प्रॉप्स को हैं चौदह दिन के बाद रिमूव करेंगे। तो बीम्स के लिए जो हमने प्रॉप्स को दोबारा से रिफिक्स कर दिया था, तो अब हम उन प्रॉप्स को रिमूव कर सकते हैं। अगर स्पान अप टू सिक्स मीटर है फॉर द बीम्स, तो चौदह दिन के बाद हम प्रॉप्स को रिमूव कर सकते हैं। और अगर स्पान जो है सिक्स मीटर से ज़्यादा है तो उस कंडीशन के अंदर हम इक्कीस दिन के बाद ही प्रॉप्स को रिमूव करेंगे फॉर बीम्स एंड आर्चेज। तो ये सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। तो क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया था कि प्रॉप्स को रिमूव करना है for slab up to span 4.5 metre, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, तो मिनिमम सात दिन तक हमें प्रॉप्स को लगा के रखना है और उसके बाद ही हम उसको रिमूव कर सकते हैं। यानी कि हमारा आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The environmental effect of carbon monoxide is, options दिए गए acid rain, impaired growth and maturation, ground water pollution, green house gas contributing to global warming. तो कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ का एनवायरमेंटल इफेक्ट हमें बताना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा, green house gas contributing to global warming. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The weight of crushed aggregate sample is twenty gram and weight of test sample is 200 gram. Find the aggregate crushing value. Options दिए गए 70%, 50%, 20% या फिर 10%। देखिए एग्रीगेट के लिए जो क्रशिंग स्ट्रेंथ टेस्ट किया जाता है उसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम एग्रीगेट को लेते हैं, इसको हम 12.5 mm से 10 mm की जो I S sieve होती है उससे पास करते हैं। तो जो भी हमारे पास इस रेंज के अंदर जो इस साइज के अंदर जो एग्रीगेट आया है उसका अगर हम वेट करेंगे तो उसको हम डब्ल्यू वन लेते हैं। अब इस एग्रीगेट को हम क्या करते हैं, एक साइलेंडर लेते हैं और उसके अंदर इसको हम फिल कर देते हैं। तो इस साइलेंडर का जो डायमीटर होता है ये होता है 11.5 सेंटीमीटर और इसकी जो हाइट होती है ये होती है 18 सेंटीमीटर। तो अब जो हमने एग्रीगेट को यहाँ पे फिल कर दिया है तो इसके ऊपर हम क्या करेंगे, इस तरह से लोडिंग लगाएंगे। तो लोडिंग हमें कितनी लगानी है, 40 टन। लेकिन ये सारा का सारा 40 टन हम एक साथ न लगा के इसको क्या करते हैं, हम 4 टन पर मिनट के हिसाब से हम लोडिंग को इंक्रीज करते हैं जब तक कि ये 40 टन को अचीव ना कर ले। तो इससे क्या होगा, यहाँ पे जो भी एग्रीगेट है ये क्रश हो जाएगा। अब जो हमारे पास जो ये क्रश्ड एग्रीगेट है इसको 2.36 mm की I S sieve से हम सीव करते हैं। तो जो भी हमारे पास अब ये जो क्रश्ड एग्रीगेट आ गया है इसका जब हम वेट करते हैं तो वो कितना आता है W2। तो अब अगर हम W2 divide by W1 करके इसका परसेंटेज निकालें तो ये जो वैल्यू निकल के आती है इसी को हम एग्रीगेट क्रशिंग वैल्यू बोलते हैं। क्वेश्चन के अंदर हमें W2 की वैल्यू दे रखी है 20 ग्राम और जो W1 है उसकी वैल्यू दे रखी है 200 ग्राम। तो W2 divide by W1 अगर हम करेंगे तो हमारे पास एग्रीगेट की क्रशिंग वैल्यू कितनी आ जाएगी, 10%, यानी कि ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसके साथ साथ हमें ये ध्यान रखना है, अगर क्रशिंग स्ट्रेंथ की जो वैल्यू है वो 10% से कम आती है तो इस तरह का जो एग्रीगेट होता है इसको हम बोलते हैं एक्सेप्शनली स्ट्रॉन्ग एग्रीगेट। अगर यही वैल्यू 35% से ज़्यादा आती है तो इस तरह के एग्रीगेट को हम बोलते हैं वीक एग्रीगेट। चलिए देखिए, कई बार एग्जाम्स के अंदर सरफेस कोर्स और बेस कोर्स के लिए एग्रीगेट की क्रशिंग वैल्यू के बारे में पूछ लिया जाता है कि उसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए। तो सरफेस कोर्स के लिए जनरली जो क्रशिंग वैल्यू है वो 30% से कम होनी चाहिए और बेस कोर्स के लिए 45% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, एग्रीगेट की क्रशिंग वैल्यू कितनी आई थी, 10%, यानी कि ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा। तो इसके साथ साथ ये सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A solid slab bridge which is mostly used for culvert or small bridges with a span not exceeding 8 meter is called. Options देखें, a deck slab bridge, arch bridge, balanced cantilever bridge या फिर मूवेबल ब्रिज। देखिए एक सॉलिड स्लैब ब्रिज जिसको मोस्टली हम यूज करते हैं कलवर्ट्स के अंदर या फिर स्मॉल ब्रिजेस के अंदर, जिसका जो स्पान है it should not exceed 8 metre, तो इस तरह के ब्रिजेस को हम बोलते हैं डेक स्लैब ब्रिज, यानी कि ऑप्शन जो 1 है वो करेक्ट हो जाएगा। तो ये हमें ध्यान रखना है। चलिए इसके साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं वो भी हम देख लेते हैं। देखिए एज पर आईआरसी हमें कुछ स्पेसिफिकेशन दे रखी हैं फॉर रोड ब्रिजेज, तो ये डॉक्यूमेंट नंबर हमें दे रखा है। तो इसके अंदर ब्रिज एंड कलवर्ट को डिफाइन कर रखा है। देखिए ब्रिजेज एंड कलवर्ट्स के बारे में मेन डिफरेंस ये है कि ब्रिजेज के अंदर जो टोटल लेंथ होती है वो ग्रेटर देन 6 मीटर होती है। वहीं अगर हम कलवर्ट्स की बात करें उसके अंदर जो टोटल लेंथ होती है वो अप टू 6 मीटर होती है और इसको जो मेजर किया जाएगा वो किया जाएगा outer faces of the walls, यानी कि जो 6 मीटर या उससे स्मॉल स्पान के जो भी स्ट्रक्चर्स होंगे उनको हम कलवर्ट्स बोलेंगे। अगर ये जो लेंथ है टोटल लेंथ वो 6 मीटर से बड़ी हो जाए तो उसको हम ब्रिजेस बोलते हैं। और इसके साथ साथ ये भी बोला गया है कि कोई भी क्रॉस ड्रेनेज स्ट्रक्चर जो है विद पाइप्स, तो अगर हमने पाइप्स यूज कर रखी हैं तो इस बात से फर्क नहीं पड़ेगा कि उसकी लेंथ कितनी है, उनको हमेशा हम कलवर्ट ही बोलेंगे। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। देखिए ब्रिजेस को फर्दर क्लासीफाई कर रखा है minor bridge and major bridge. तो माइनर ब्रिज क्या होते हैं, जिनकी जो टोटल लेंथ होती है वो अप टू 60 मीटर होती है, और जो मेजर ब्रिज होते हैं इनकी जो टोटल लेंथ होती है वो मोर देन 60 मीटर होती है। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। देखिए ये जो ब्रिज है इनके जो स्पान की अगर लेंथ है वो 150 मीटर हो जाती है या इससे भी ज़्यादा हो जाती है, तो इस तरह के ब्रिजेस को हम लॉन्ग स्पान ब्रिज बोलते हैं। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। देखिए कुछ जगह आपको यहाँ पे 150 मीटर की जगह 120 मीटर भी लिखा हुआ मिल सकता है, तो ये भी आप ध्यान रखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A symmetrical section 200 deep has a moment of inertia 2.26 into 10 to the power minus 5 meter 4 about its neutral axis and the maximum bending stress is 130 mega newton per meter square. Determine the bending moment. Options दिए हैं 12.53 kilo newton meter, 41.94 kilo newton meter, 37.25 kilo newton meter, 29.38 kilo newton meter. चलिए देखते हैं। मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें दे रखा है आई, सेक्शन की डेप्थ हमें दे रखी है 200 mm, मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस हमें दे रखा है 130 मेगा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो हमें फ्लेक्सचर फॉर्मूला पता है M upon I is equal to sigma upon Y is equal to E upon R. देखिए आई की वैल्यू हमें दे रखी है, बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू हमें निकालनी है, सिग्मा मैक्स की वैल्यू हमें दे रखी है और वाई मैक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, equal to D by two. तो इसको हम लिख सकते हैं M is equal to sigma max divide by D by two into I. Sigma max की वैल्यू हमें दे रखी है 130 मेगा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, तो मेगा की जगह हम लिख देंगे ten to the power six newton per metre square. D की वैल्यू हमें एम एम के अंदर दे रखी है, इसको हमने मीटर के अंदर कन्वर्ट करके लिख दिया D by two into I. तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू निकल के आ जाएगी 29,380 न्यूटन मीटर, यानी कि ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा, 29.38 किलो न्यूटन मीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Tar felts are made by impregnating, options दिए गए हैं glass fibre mat with bentonite, vegetable और animal fibre mat with clay, steel fibre mat with bitumen, vegetable और animal fibre mat with bitumen. देखिए टार फेल्स क्या होते हैं, ये एक तरह से वाटरप्रूफ रूफिंग मटेरियल होते हैं। इनकी जो पतली शीट्स होती हैं इनको रूफ के ऊपर बिछाया जाता है ताकि रूफ को वाटरप्रूफ बनाया जा सके। तो इसके अंदर क्या होता है कि जो भी वेजिटेबल और एनिमल फाइबर मैट होते हैं इसके अंदर टार को इम्प्रेग्नेट किया जाता है और उसी को हम बोलते हैं टार फेल्स। लेकिन हमें ऑप्शंस के अंदर यहाँ पे टार की जगह बिटुमिन दिया गया है, तो हम यहाँ पे ऑप्शन जो 4 को भी करेक्ट कर सकते हैं, तो ये हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The colour used to represent the anticipated progress in a project is, options दिए गए येलो, ब्लैक, रेड या फिर ग्रीन। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा। तो जो ग्रीन कलर होता है it represents the anticipated progress in a project, तो ये हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The solution in a moment distribution method is obtained by, options दिए गए solving simultaneous equations, matrix method of solving, iterative distribution procedure using quadratic equations. देखिए जो मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड होता है वो क्या होता है, वो एक तरह का इटरेटिव मेथड है। तो इसके अंदर हम क्या करते हैं, इस तरह से इटरेशन लगाते हैं। तो फर्स्ट इटरेशन, सेकंड इटरेशन, तो जिस तरह से ये हम इटरेशन लगाते जाएंगे उतना ही ज़्यादा हमारा एक्यूरेट हमें रिजल्ट मिलेगा। लेकिन जनरली हम 3-4 इटरेशन के बाद इसको हम स्टॉप कर देते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, the solution in a moment distribution method is obtained by iterative distribution procedure, यानी कि ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। According to IS 456 2000, the maximum area of compression reinforcement shall not exceed। हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं, 0.12 BD, 0.01 BD, 0.52 BD या फिर 0.4 B into D। देखिए इस तरह से बीम का क्रॉस सेक्शन है, ये इसकी टोटल डेप्थ हो जाएगी, ये इसकी विड्थ हो जाएगी एंड इसका एरिया क्या हो जाएगा, B into D। तो यहाँ पे जो हमने बीम के अंदर कंप्रेशन फाइबर प्रोवाइड कर रखे हैं तो उनका जो मैक्सिमम एरिया होता है it shall not exceed 4% of BD। वहीं अगर हमसे कंप्रेशन के जगह टेंशन रिइंफोर्समेंट के बारे में पूछा जाए इन अ बीम, तो वो भी 4% से ज़्यादा नहीं होगा। तो कई बार क्वेश्चन के अंदर ये भी पूछ लिया जाता है कि कंप्रेशन साइड के अंदर जो हमने रिइंफोर्समेंट प्रोवाइड कर रखा है और टेंशन साइड के अंदर हमने जो रिइंफोर्समेंट प्रोवाइड कर रखा है उनका टोटल एरिया Summation of reinforcement provided in compression side as well as in tension side, तो उसकी जो वैल्यू है वो 8% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो ये इन दोनों का क्या हो जाएगा, समेशन हो जाएगा, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा, 0.04 BD। देखिए इसके साथ साथ जनरली कॉलम्स के बारे में भी पूछा जाता है, तो वो भी हम देख लेते हैं। देखिए कॉलम्स के अंदर जो भी लॉन्गिट्यूडनल रिइंफोर्समेंट हमने प्रोवाइड कर रखी है उसका जो मैक्सिमम एरिया कितना होता है, अगर हमने जो बार प्रोवाइड कर रखी है उनके अंदर लैपिंग नहीं हुई है तो मैक्सिमम एरिया ऑफ स्टील कितना होगा, 6%। अगर बार्स के अंदर हमने लैपिंग प्रोवाइड कर रखी है तो उस जगह पे मैक्सिमम एरिया ऑफ स्टील कितना होगा, 4%। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। और मिनिमम एरिया ऑफ स्टील हम कितना प्रोवाइड करते हैं in the case of columns, वो होता है 0.8% ऑफ ग्रॉस एरिया, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। तो ये जो वैल्यूज हैं ये ग्रॉस एरिया के कंपैरिजन के अंदर हमने लिख रखी हैं। चलिए ये सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Water is flowing through a pipe of diameter 200 mm with a velocity of 3 meter per second. What is Reynolds number if the kinematic viscosity of water is 0.01 stoke? हमें चार ऑप्शंस दे रखे हैं। चलिए देखते हैं क्वेश्चन कैसे होगा। देखिए जो रेनॉल्ड्स नंबर होता है आर ई, इसको हम लिखते हैं rho V D divide by mu. देखिए यहाँ पे रो क्या है, डेंसिटी ऑफ फ्लूइड, वी क्या है, वेलोसिटी ऑफ फ्लो, डी क्या हो जाएगा, डायमीटर ऑफ पाइप, म्यू क्या होता है, डायनेमिक विस्कोसिटी। तो म्यू अपॉन रो को हम लिखते हैं न्यू यानी कि काइनेमेटिक विस्कोसिटी। तो हम रेनॉल्ड्स नंबर को लिख सकते हैं V into D divide by nu. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमें वेलोसिटी दे रखी है 3 मीटर पर सेकंड, तो वेलोसिटी की जगह हम क्या लिख सकते हैं 3। हमें डायमीटर दे रखा है पाइप का 200, तो डी की जगह हम लिख देंगे 0.2 मीटर। न्यू की वैल्यू हमें दे रखी है kinematic viscosity of water 0.01 stoke, तो जो स्टोक होता है 1 स्टोक इज इक्वल टू क्या होता है, सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकंड। अगर इसको हमें मीटर स्क्वायर पर सेकंड के अंदर कन्वर्ट करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, 10 टू द पावर माइनस फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो वही हमने यहाँ पे किया है। तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू हमारे पास क्या निकल के आ जाएगी, six into ten to the power five. तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट हो जाएगा। तो सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। ये भी हमें ध्यान रखना है कि जो स्टोक है ये किसकी यूनिट है, ये काइनेमेटिक विस्कोसिटी की यूनिट है। वहीं कई बार हमसे पॉइज के बारे में पूछ लिया जाता है, जो पॉइज है ये डायनेमिक विस्कोसिटी की यूनिट है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। वन पॉइज क्या होता है, 0.1 न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर, तो ये भी आप ध्यान रखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Conversion of whole circle bearing 211 degree 54 minute to reduced bearing is, हमें चार ऑप्शंस दे रखे हैं, south 58 degree 6 minute west, north 58 degree 6 minute east, south 38 degree 54 minute west या फिर नॉर्थ 31 डिग्री 54 मिनट ईस्ट। चलिए देखते हैं। देखिए इस तरह से हमें एक लाइन दे रखी है कि उसका जो नॉर्थ से जो एंगल है इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन वो कितना है, 211 डिग्री 54 मिनट। अगर हमें इसकी रिड्यूस्ड बियरिंग निकालनी हो यानी कि इसकी क्वाड्रेंटल बियरिंग निकालनी हो तो हम क्या करेंगे, इस टोटल एंगल में से ये जो इतना एंगल आ रहा है 180 डिग्री, इसको हम माइनस कर देंगे तो इसकी क्वाड्रेंटल बियरिंग हमारे पास निकल के आ जाएगी। तो कितनी आएगी, quadrantal bearing is equal to whole circle bearing minus 180 degree. तो क्वाड्रेंटल बियरिंग की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 38 डिग्री 54 मिनट, यानी कि ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट हो जाएगा। होल देखिए होल सर्कल बियरिंग को हम नॉर्थ से मेजर करते हैं इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन, लेकिन अगर हम क्वाड्रेंटल बियरिंग की बात करें तो उसको हम नॉर्थ से भी मेजर कर सकते हैं, उसको हम साउथ से भी मेजर कर सकते हैं, उसको हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर भी मेजर कर सकते हैं, उसको हम एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर भी मेजर कर सकते हैं। सेम साउथ से होगा, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों डायरेक्शन के अंदर मेजरमेंट हो सकता है। लेकिन जो क्वाड्रेंटल बियरिंग होती है इसका जो मेजरमेंट किया जाता है वो होता है जीरो डिग्री से 90 डिग्री के बीच के अंदर ही एंगल होगा। लेकिन जो होल सर्कल बियरिंग होगी उसका जो एंगल होगा वो जीरो डिग्री से हम 360 डिग्री के बीच के अंदर मेजर करते हैं। तो ये सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Calculate the axial load in compression member for a M20 grade of concrete and Fe415 steel having an area of concrete is equal to 500 mm square and area of longitudinal reinforcement for a column is equal to 1200 mm square. हमें चार ऑप्शंस दे रखे हैं। देखिए क्वेश्चन के अंदर हमें एक कंप्रेशन मेंबर दे रखा है, उसके अंदर एक्सियल लोड की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है। देखिए जो मेंबर दे रखा है उसके अंदर हमने जो कंक्रीट का ग्रेड यूज किया है वो है M20, जो स्टील का ग्रेड यूज किया है वो है Fe215, concrete का जो एरिया है वो है 500 mm स्क्वायर और वहीं अगर हम लॉन्गिट्यूडनल रीइंफोर्समेंट के एरिया की बात करें तो वो है कॉलम के अंदर 1200 mm square. For short axially loaded compression member होते हैं उनके लिए मिनिमम इंसेंट्रिसिटी की वैल्यू अगर लेस देन इक्वल टू 0.05 D होती है तो उस कंडीशन के अंदर हम एक्सियल लोड के लिए हम ये फॉर्मूला यूज करते हैं। तो एक्सियल लोड क्या हो जाएगा, 0.4 F C K into A C plus point six seven F Y into A S C. तो यहाँ पे कंक्रीट का ग्रेड हमें दे रखा है एम ट्वेंटी, कंक्रीट का एरिया हमें दे रखा है five hundred M M square, steel reinforcement का ग्रेड हमें दे रखा है 415 और रीइंफोर्समेंट का जो हमें एरिया दे रखा है वो हमें दे रखा है ट्वेल्व हंड्रेड एम एम स्क्वायर। तो सारी वैल्यू पुट करके जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास एक्सियल लोड की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तीन सौ सैंतीस पॉइंट छह छह किलो न्यूटन, यानी कि ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If a tie bar 50 mm into 8 mm is to carry a load of 80 kilonewton, then the gauge length is. Options दिए गए 57 mm, 150 mm, 83 mm या फिर 113 mm. देखिए सबसे पहले हम देखते हैं कि गेज लेंथ क्या होती है। देखिए जब बार का टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट किया जाता है तो उसके अंदर जिस लेंथ के लिए हम एक्सटेंशन को मेजर करते हैं उसी को हम गेज लेंथ बोलते हैं। So the gauge length is the length over which extension is measured. तो ये हमें ध्यान रखना है। I S code ने हमें एक फॉर्मूला दे रखा है, तो वो क्या है, gauge length is equal to 5.65 under A naught. तो यहाँ पे ए नोट क्या है, ये ओरिजिनल क्रॉस सेक्शनल एरिया है उस बार का। तो ये फॉर्मूला हमें ध्यान रखना है क्योंकि बहुत बार एग्जाम्स में ये फॉर्मूला डायरेक्टली पूछा जाता है। तो क्वेश्चन के अंदर हमें एरिया ना देके हमें बार की डायमेंशंस दे रखी हैं, उनको यहाँ पे पुट करके जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास गेज लेंथ की वैल्यू क्या आ जाएगी, 113 mm, यानी कि ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए इस फॉर्मूले से हमें पता चलता है कि जो गेज लेंथ है वो क्रॉस सेक्शनल एरिया पे डिपेंड करती है, न कि उसकी क्रॉस सेक्शन की शेप पे, न ही उसकी लोडिंग पे और न ही बार की टोटल लेंथ पे। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The ratio of carry over moment to applied moment is called as. Options देंगे reduction factor, carry over factor, distribution factor या फिर मल्टीप्लिकेशन फैक्टर। तो चलिए देखते हैं। देखिए जो रेशियो होता है किसका, कैरी ओवर मोमेंट divided by applied moment. तो इस रेशियो को हम बोलते हैं कैरी ओवर फैक्टर, यानी कि ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए बहुत बार एग्जाम्स में डायरेक्टली कैरी ओवर फैक्टर की वैल्यू पूछी जाती है for different type of beams, तो उनको भी हम देख लेते हैं। देखिए इस तरह का बीम जिसके अंदर फार एंड जो हो फिक्स्ड हो, तो उसके अंदर अगर हम नियर एंड के ऊपर इस तरह से एम मोमेंट को अप्लाई करेंगे तो इसकी वजह से यहाँ पे क्या होगा, इस तरह से डिफ्लेक्शन होगा। तो इस डिफ्लेक्शन को रेजिस्ट करने के लिए जो फार एंड है उसके अंदर यहाँ पे इस तरह से एक मोमेंट आएगा, तो इस मोमेंट को हम बोलते हैं कैरी ओवर मोमेंट, और ये क्या हो जाएगा अप्लाइड मोमेंट। तो इन दोनों का जो रेशियो होगा M A divided by M, इसको हम क्या बोलेंगे, कैरी ओवर फैक्टर। तो अगर फार एंड फिक्स्ड है तो उस केस के अंदर जो कैरी ओवर फैक्टर होता है वो होता है वन बाई टू। अगर फार एंड जो है वो हिंज्ड है तो उस केस के अंदर कैरी ओवर फैक्टर जीरो होता है। अगर फार एंड रोलर सपोर्ट है तो उस कंडीशन के अंदर कैरी ओवर फैक्टर जो होता है वो होता है माइनस वन। और अगर फार एंड फिक्स्ड है लेकिन स्पान के अंदर बीच में कहीं पे इस तरह से इंटरनल हिंज आ रखी है तो उस केस के अंदर जो कैरी ओवर फैक्टर होता है ये डिपेंड करता है कि हिंज की पोजिशन कहाँ पे है। तो इसको हम लिखते हैं ए बाई बी। जो ए वाली लेंथ होती है ये ये फिक्स्ड वाले एंड की उस हिंज से डिस्टेंस हो जाएगी और स्पान के अंदर बाकी बची हुई लेंथ क्या हो जाएगी बी। तो ये सारे कैरी ओवर फैक्टर की वैल्यूज हमें ध्यान रखनी है, ये डायरेक्टली एग्जाम्स में पूछी जाती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The maximum limiting Los Angeles abrasion value for a cement concrete pavement slab as per IRC is, options दिए गए 25%, 5%, 35%, 15%। देखिए जो मैक्सिमम एब्रेशन वैल्यू होती है फॉर सीमेंट कंक्रीट पेवमेंट के लिए, जब हम लॉस एंजल्स एपरेटस का यूज करके हम एब्रेशन वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं तो उसके लिए जो लिमिटिंग वैल्यू होती है, जो मैक्सिमम वैल्यू होती है एज पर आईआरसी, वो होती है 35%। तो ये हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A data model which divides the entire area into rectangular grid cells is called. Options दिए गए vector data model, numerical data model, raster data model या फिर इंफॉर्मेशन सेट मॉडल। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। तो रास्टर डाटा मॉडल क्या होता है, a data model which divides the entire area into rectangular grid cells. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A type of mortar in which cement and lime are mixed together is known as. Options दिए गए gauged mortar, light weight mortar, cement mortar या फिर लाइम मोर्टार। एक इस तरह का मोर्टार जिसके अंदर सीमेंट हो एंड लाइम हो, ये दोनों मिक्स किए जाएं तो इस तरह के मोर्टार को हम क्या बोलते हैं, गेज्ड मोर्टार, यानी कि ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए जनरली क्या होता है कि जो लाइम मोर्टार होता है तो इसके अंदर क्या होगा, लाइम एंड सैंड होगा, तो इसके अंदर जो बाइंडिंग मटेरियल है वो है लाइम। तो इसके अंदर अगर हम सीमेंट को भी ऐड कर देते हैं तो इससे क्या होगा, जो लाइम मोर्टार है इसकी जो स्ट्रेंथ है वो इंक्रीज हो जाएगी and as compare to cement mortar ये थोड़ा ज़्यादा इकोनॉमिक होगा, तो ये हमें ध्यान रखना है। तो यहाँ पे कितना सीमेंट ऐड करना पड़ेगा एज कंपेयर टू लाइम, तो उसका रेशियो होता है in generally one ratio six to one ratio nine. यहाँ पे वन क्या होगा सीमेंट एंड सिक्स क्या होगा लाइम। तो वन रेशियो सिक्स से वन रेशियो नाइन तक जो है सीमेंट का कंटेंट वेरी करता है एज कंपेयर टू लाइम। अगर हम गेज मोर्टार के रेशियो की बात करें कि उसको किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, तो उसके अंदर सबसे पहले लिखा जाता है सीमेंट, उसके बाद आता है लाइम एंड उसके बाद आता है सैंड। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए इसके साथ साथ हम लाइट वेट मोर्टार के बारे में भी कुछ बातें देख लेते हैं। देखिए लाइट वेट मोर्टार के अंदर हम क्या करते हैं, rice husk, sawdust, jute fibre, asbestos fibre etcetera, तो अगर ये सब चीज़ें हम किसी मोर्टार के अंदर ऐड कर देते हैं तो उसका जो यूनिट वेट है वो क्या है, रिड्यूस हो जाता है। तो इस तरह के मोर्टार को हम क्या बोलते हैं, लाइट वेट मोर्टार। देखिए कई बार क्वेश्चंस में पूछा जाता है कि सिंडर मोर्टार किस तरह का मोर्टार है, तो ये भी एक लाइट वेट मोर्टार है। देखिए समटाइम्स लाइट वेट मोर्टार के अंदर हम ग्लू को या फिर अदर एडेसिव मटेरियल्स को भी हम ऐड करते हैं, तो इस बात का भी आप ध्यान रखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1 centimeter is equal to 10 meter. This type of scale is called as, options दिए गए numerical scale, representative scale, engineer scale या फिर फिक्स्ड रेशियो स्केल। देखिए जो स्केल होते हैं जिनको हम इस तरह से स्टेटमेंट के रूप में लिखते हैं, तो इस तरह के जो स्केल होते हैं इनको हम बोलते हैं इंजीनियर स्केल, यानी कि ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। एंड वो स्केल जिनको हम इस तरह से रेशियो के रूप में लिखते हैं इनको हम बोलते हैं रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। देखिए वन centimetre is equal to ten metre, ये क्या है, इंजीनियर स्केल। अगर इसको हमें रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन के अंदर कन्वर्ट करना होगा तो हम क्या करेंगे, टेन मीटर को हम अगर हम सेंटीमीटर में लिखें तो इसको हम लिख सकते हैं वन थाउजेंड सेंटीमीटर, तो इसका आर एफ क्या हो जाएगा, वन डिवाइडेड बाय थाउजेंड, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The pressure of fluid is measured with, options दिए गए हैं बैरोमीटर, लैक्टोमीटर, मैनोमीटर या फिर थर्मोमीटर। देखिए सबसे पहले देख लेते हैं कि चारों किस काम में आते हैं। देखिए जो बैरोमीटर होते हैं इनका यूज किया जाता है to measure the atmospheric pressure. वहीं लैक्टोमीटर होते हैं इनका यूज किया जाता है to measure the purity, to measure the density और to measure the creaminess of the milk. वहीं अगर हम मैनोमीटर की बात करें तो इसका यूज किया जाता है to measure the pressure of the fluid. Thermometer का यूज किया जाता है टू मेजर द टेम्परेचर. तो हमें क्वेश्चन में फ्लूइड प्रेशर के बारे में पूछा गया था, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। तो इन सभी के बारे में हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What will be the Euler's buckling load of a column when it is fixed at one end and free at other end? तो हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें देख लेते हैं। देखिए इस तरह से अगर एंड कंडीशन के अंदर दोनों एंड क्या हो, हिंज्ड हो, तो उस कंडीशन के अंदर इसके ऊपर यहाँ पे अगर कंप्रेशन लोडिंग आएगी तो इसकी वजह से ये जो कंप्रेशन मेंबर है इस तरह से बकल होगा। तो इस कंडीशन को हम बोलते हैं स्टैंडर्ड कंडीशन, जिसके अंदर इफेक्टिव लेंथ की वैल्यू क्या होती है, इक्वल टू एल होती है। वहीं अगर वन एंड हिंज हो और एंड अदर एंड फिक्स्ड हो तो इफेक्टिव लेंथ क्या हो जाएगी, एल बाई एंड रूट टू। अगर दोनों एंड फिक्स्ड हो तो इफेक्टिव लेंथ क्या हो जाएगी, एल बाई टू। एंड अगर वन एंड फिक्स्ड हो एंड अदर एंड फ्री हो, यानी कि अगर कैंटिलीवर के केस की बात करें तो इफेक्टिव लेंथ क्या हो जाएगी, टू एल। देखिए यूलर्स ने जो बकलिंग लोड के लिए फॉर्मूला दिया था वो था pi square E I by L effective का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे दोनों एंड जब हिंज है तो एल इफेक्टिव एल के इक्वल है, तो हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा pi square E I by L square. अगर one end fixed and other end hinged हो तो उस कंडीशन में एल इफेक्टिव हो जाएगा L divide by under two. तो हमारे पास फॉर्मूला क्या बन जाएगा, two pi square E I by L square. दोनों एंड फिक्स्ड हो तो एल इफेक्टिव हो जाएगा एल बाई टू, तो हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा four pi square E I by L square. And अगर कैंटिलीवर का केस हो तो एल इफेक्टिव हो जाएगा टू एल, तो हमारे पास फॉर्मूला क्या बन जाएगा, pi square E I by four L square. तो हमें क्वेश्चन में बोला गया था कि वन एंड फिक्स्ड है एंड अदर एंड फ्री है, तो हमारे पास बकलिंग लोड की वैल्यू क्या आ जाएगी, pi square E I by four L square. तो हमारे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
The process of determining the differences of elevations of stations from observed vertical angles and known distances is called. Options दिए गए radiation method, trigonometrical leveling, resection method या फिर इंटरसेक्शन मेथड। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। ट्रिग्नोमेट्रिक लेवलिंग के अंदर हम क्या करते हैं, अगर हमें इस तरह से किसी बिल्डिंग की हाइट निकालनी हो तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे कहीं पे स्टेशन को लगाएंगे, ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को हम मेजर करेंगे और हम इसके टॉप से ये जो हॉरिजॉन्टल से एंगल बन रहा है इसको हम मेजर कर लेंगे। तो इसकी हेल्प से हम इस बिल्डिंग की हाइट को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो एच क्या हो जाएगा, डी इंटू टेन थीटा। तो ट्रिग्नोमेट्रिक लेवलिंग की मदद से हम जो एलिवेशंस हैं उनके अंदर जो डिफरेंस आ रहा है उसको हम मेजर कर सकते हैं by observing vertical angles and distances. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The permissible pH limit of industrial effluent discharges into inland surface water as per IS 2490 1974 is. चार ऑप्शंस दिए गए 5.5 to 9.0, 0 to 4.5, 9.5 to 11, 11 to 14। देखिए जो इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट होते हैं अगर उनको इनलैंड सरफेस वाटर के अंदर उनको डिस्चार्ज किया जाए तो जो परमिसिबल पीएच लिमिट होती है एज पर IS 2490 वो होती है 5.5 टू 9.0, यानी कि ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। ये जो वैल्यू है पीएच की ये हमें ध्यान रखनी है। देखिए चाहे वाटर हम इनलैंड सरफेस हो वहाँ पे इसको डिस्चार्ज करें, चाहे हम इसको सी वाटर के अंदर डिस्चार्ज करें या फिर हम इसको सीवर वाटर्स के अंदर डिस्चार्ज करें, इन सभी के लिए जो पीएच की रेंज होती है वो सेम होती है 5.5 टू 9.0। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If on a highway an ascending gradient of 1 in 50 meets another ascending gradient of 1 in 30, then deviation angle is. Options दिए गए 2 by 85, 1 by 66, 1 by 55 या फिर 17 by 330। देखिए हमारे पास इस तरह से एक असेंडिंग ग्रेडियंट है, हॉरिजॉन्टल से कुछ एंगल बन रहा होगा, ये एक और असेंडिंग ग्रेडियंट से इस तरह से मिलती है, यहाँ पे भी कुछ एंगल बनेगा। अगर इसी लाइन को हम एक्सटेंड करें तो इन दोनों के बीच के अंदर जो डिफरेंस है यही डेविएशन एंगल होगा। चलिए तो इसके लिए हम क्या करेंगे, डेविएशन एंगल हमें निकालना है। ये जो दोनों ग्रेडियंट दे रखी है इनका डिफरेंस निकाल लेंगे। तो फर्स्ट जो ग्रेडियंट हमें दे रखी है 1 in 55 minus second gradient हमें जो दे रखी है 1 इन 30, इन दोनों का जब हम डिफरेंस निकालेंगे तो डेविएशन एंगल कितना आ जाएगा 1 बाई सिक्सटी सिक्स, यानी कि ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If the following operations are considered for making the brick earth, digging, uh, weathering, tempering, blending and unsoiling, the correct order will be. देखिए ब्रिक अर्थ की मेकिंग के अंदर जो डिफरेंट ऑपरेशंस किए जाते हैं उनका जो करेक्ट सीक्वेंस होता है वो पूछा गया है। देखिए सबसे पहले हम करते हैं अनसॉइलिंग। अनसॉइलिंग के अंदर हम क्या करते हैं कि जो क्ले सॉइल होती है उसके अंदर जो टॉप 200 mm की जो लेयर होती है इसको हम वहां से हटा देते हैं क्योंकि इसके अंदर इंप्योरिटीज ज्यादा होती हैं, उसको हम ब्रिक की मैन्युफैक्चरिंग के अंदर उसको हम यूज नहीं करते हैं। तो उसके बाद जो हमें क्ले सॉइल मिलती है उसकी हम डिगिंग करते हैं, उसके बाद उस सॉइल की क्लीनिंग होती है एंड उसके बाद हम वेदरिंग करते हैं, वेदरिंग के बाद ब्लेंडिंग की जाती है एंड ब्लेंडिंग के बाद टेम्परिंग की जाती है। तो हमारे लिए सीक्वेंस क्या हो जाएगा, पहले अनसॉइलिंग, उसके बाद डिगिंग, उसके बाद वेदरिंग, उसके बाद ब्लेंडिंग एंड उसके बाद टेम्परिंग, यानी कि ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट हो जाएगा। तो ये सीक्वेंस हमें ध्यान रखना है। चलिए इसी के साथ हमारे Technical के 50 क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। अभी हम इस क्वेश्चन पेपर में दिए गए 50 Non Technical के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे।
Which of the following teams was crowned the 2019-20 Vijay Hazare champions? Options दिए गए हैं महाराष्ट्र, केरला, तमिलनाडु या फिर कर्नाटका। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। Karnataka team was crowned the 2019-20 Vijay Hazare champions. Next question देखते हैं। इनमें से किस हिंदुस्तानी संगीत घराने को व्यापक रूप से सबसे पुराना घराना माना जाता है? ऑप्शंस दिए गए हैं आगरा घराना, लखनऊ घराना, ग्वालियर घराना या फिर जयपुर घराना। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। जो ग्वालियर घराना है इसको सबसे पुराना घराना माना जाता है, तो ये हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। When was the National Ayurveda Day celebrated in 2019? Options दिए गए हैं 27 अक्टूबर, 26 अक्टूबर, 24 अक्टूबर या फिर 25 अक्टूबर। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। 2019 के अंदर 25 अक्टूबर को नेशनल आयुर्वेदा डे सेलिब्रेट किया गया था। देखिए आयुर्वेदा डे के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट बातें हम देख लेते हैं। देखिए हर साल धन्वंतरी जयंती के दिन, जिसको हम धनतेरस के नाम से भी जानते हैं, इस दिन भगवान धन्वंतरी के जन्म दिवस के अवसर पर नेशनल आयुर्वेदा डे सेलिब्रेट किया जाता है। भगवान धन्वंतरी को देवताओं के फिजिशियन, देवताओं के वैद्य एंड इनको ही गॉड ऑफ आयुर्वेदा भी कहा जाता है, तो ये हमें ध्यान रखना है। देखिए 2021 के अंदर नेशनल आयुर्वेदा डे को सेलिब्रेट किया जाएगा सेकेंड नवंबर को। 2020 के अंदर इसको सेलिब्रेट किया गया था थर्टींथ नवंबर को। देखिए national Ayurveda day celebration Ayush मंत्रालय द्वारा 2016 के अंदर शुरू किया गया था, तो ये भी हमें पता होना चाहिए। देखिए आयुष की फुल फॉर्म क्या होती है? A for Ayurveda, Y for yoga, U for Unani, S for Siddha and H for homeopathy. तो ये सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Where are Kolar gold mines situated? Options दिए गए हैं कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। देखिए कोलार गोल्ड माइंस जो है वो Kolar gold fields in KGF taluk, Kolar district in Karnataka. यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। कोलार गोल्ड माइंस कर्नाटका के अंदर सिचुएटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Where is Sawai Mansingh stadium situated? Options दिए गए भरतपुर, जोधपुर, अजमेर या फिर जयपुर। देखिए जो एसएमएस क्रिकेट स्टेडियम है ये जयपुर के अंदर सिचुएटेड है, यानी कि ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which state is Keoladeo National Park bird sanctuary situated? Options दिए गए हैं उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश या फिर राजस्थान। तो केवलादेव नेशनल पार्क कहाँ पे सिचुएटेड है? इन राजस्थान, यानी कि ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। तो इसकी खास विशेषता क्या है? Siberian crane. देखिए जो केवलादेव नेशनल पार्क है वो राजस्थान के अंदर भरतपुर के अंदर है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। देखिए जो केवलादेव नेशनल पार्क है ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है एंड इसके साथ साथ ये रामसर वेटलैंड साइट भी है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। देखिए राजस्थान के अंदर एट प्रेजेंट ओनली दो ही रामसर वेटलैंड साइट्स हैं, जिसके अंदर एक केवलादेव नेशनल पार्क है एंड दूसरे नंबर पे है सांभर झील, सांभर लेक। तो ये सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which Indian state is not considered as a tea producing state? Options दिए गए हैं केरला, आसाम, छत्तीसगढ़ या फिर वेस्ट बंगाल। चलिए देखते हैं। देखिए अगर टी प्रोड्यूसिंग स्टेट्स की बात करें तो आसाम क्या है, फर्स्ट नंबर पे आता है, उसके बाद वेस्ट बंगाल, then Tamil Nadu, Kerala and उसके बाद नंबर आता है कर्नाटका का। तो ये जो पांच स्टेट हैं इनके अंदर सबसे ज्यादा टी का प्रोडक्शन होता है, तो केरला में होता है, आसाम के अंदर होता है, छत्तीसगढ़ के अंदर नहीं होता है एंड वेस्ट बंगाल के अंदर भी टी प्रोडक्शन होता है। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा, छत्तीसगढ़ is not considered as tea producing state. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which session of Congress was the demand for Purna Swaraj formalized? Options देखें 1939, 1929, 1941, 1921। देखिए दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस के अंदर जो कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन हुआ उसकी अध्यक्षता किसने की? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। एंड उसके अंदर पूर्ण स्वराज की मांग रखी गई। Purna Swaraj means full independence for India. तो हमारे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा, 1929। इसके साथ साथ हमें लाहौर एंड पंडित जवाहरलाल नेहरू इनके बारे में भी ध्यान रखना है। देखिए इस अधिवेशन के अंदर डिक्लेयर किया गया कि 26 जनवरी 1930 को as a independence day celebrate किया जाएगा। उस दिन लोग प्लेज लेंगे to struggle for complete independence, but this celebration attracted very less attention. चलिए तो सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the new name given to Rohtang Passageway that connect Manali to Ladakh by PM Modi in December 2019? Options दिए गए हैं अटल टनल, कलाम टनल, बोस टनल या फिर गांधी टनल। देखिए जो रोहतांग पैसेजवे है, रोहतांग पास है इन मनाली हिमाचल प्रदेश, तो दिसंबर 2019 के अंदर पीएम मोदी ने उसका नाम चेंज करके क्या रख दिया था? अटल टनल, यानी कि ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए जो अटल टनल है इसका इनोग्रेशन कब किया गया? 3 अक्टूबर 2020, तो ये भी हमें पता होना चाहिए। इसका इनोग्रेशन भी पीएम मोदी के द्वारा किया गया। देखिए हिमाचल प्रदेश के अंदर इस तरह से एक पीर पंजाल रेंज है इन हिमालयाज, तो यहाँ पे इन पीर पंजाल रेंज एक टनल बनाया गया है जिसकी जो टोटल लेंथ है वो है 9.02 किलोमीटर। इसके अंदर जो रोड प्रोवाइड की गई है उसकी अगर हम विड्थ की बात करें तो वो है 10 मीटर्स। देखिए इस टनल के बारे में कहा जाता है कि समुद्र तल से 10,000 फीट की ऊंचाई पर बनने वाला ये वर्ल्ड का सबसे लंबा टनल है एंड इसको बनाने के अंदर 3200 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। तो इसको बनाने से फायदा ये होगा कि मनाली से लेह लद्दाख के बीच का जो टाइम ट्रेवल है वो 4-5 घंटे कम हो जाएगा। तो चलिए सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में इनमें से किस राज्य में चंदन की लकड़ियों के वितरण स्लैश उत्पादन में प्रयुक्त क्षेत्रफल सर्वाधिक है? ऑप्शन देंगे केरल, असम, पश्चिम बंगाल या फिर कर्नाटक। देखिए भारत के अंदर लगभग 85% जो चंदन की लकड़ियां हैं, जो सैंडलवुड है, वो कहाँ से आता है? साउथ इंडिया से, जिसके अंदर कर्नाटका, तमिलनाडु एंड केरल जो है मेन स्टेट्स हैं। अगर हम सर्वाधिक क्षेत्रफल की बात करें तो उसमें कौन सा स्टेट आएगा? कर्नाटका, यानी कि ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा। तो ये हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। How much current will an electric heater coil draw from 220 volt source if the resistance of coil is 100 ohms? Options दिए गए हैं 0.22 ampere, 220 ampere, 2.2 ampere या फिर 22 एम्पियर। देखिए हमें करंट बताना है, वोल्टेज हमें दे रखी है, रेजिस्टेंस हमें दे रखा है। So with the help of Ohm's law हम क्या लिख सकते हैं? V is equal to I R. तो I क्या हो जाएगा? V by R. Voltage हमें दे रखी है 220, रेजिस्टेंस हमें दे रखा है 100 ओम, दोनों को डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? 2.2 एम्पियर, यानी कि ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Why it is necessary to remove sulfur from petroleum products? Options दिए गए हैं to use sulfur removed from petroleum for commercial purposes, to reduce the emission of sulfur dioxide in exhaust fumes, to increase efficiency of automobile engines, to increase the life span of engine silencers. देखिए जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स होते हैं उनके अंदर से सल्फर को रिमूव करना नेसेसरी क्यों होता है, तो उसका रीजन है कि जो सल्फर डाइऑक्साइड का जो इमिशन है फ्रॉम द एग्जॉस्ट, उसको क्या करना है, हमें रिड्यूस करना है। तो सल्फर डाइऑक्साइड के इमिशन को रिड्यूस करने के लिए हम क्या करते हैं, पहले ही पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के अंदर से सल्फर का जो कंटेंट है उसको कम रखते हैं। तो ये हमें ध्यान रखना है। देखिए इसके साथ साथ ये भी ध्यान रखना है कि 1 अप्रैल 2020 से इंडिया के अंदर बी एस फोर के जो भी नए व्हीकल्स का प्रोडक्शन है उस पर बैन लगा दिया गया था। यहाँ पे B stand for Bharat and S stand for stage. तो अभी भारत स्टेज 6 की जो नई गाड़ियां हैं उनकी मैन्युफैक्चरिंग होगी। देखिए इससे फायदा ये होगा कि पहले जो बी एस फोर के व्हीकल्स थे उनसे अगर हम सल्फर के इमिशन की बात करें फॉर डीजल व्हीकल्स तो वो होता था 50 mg पर लीटर। वहीं अगर हम बी एस सिक्स के व्हीकल्स की हम बात करें तो इनसे जो सल्फर का इमिशन होगा वो होगा 10 mg पर लीटर। तो इससे क्या होगा, पॉल्यूशन जो है वो काफी कम होगा। इंडिया ने क्या किया है कि बी एस फोर के बाद बी एस फाइव के जो व्हीकल आने थे तो हमने इस स्टेज को क्या किया है, स्किप करके डायरेक्टली बी एस फोर से बी एस सिक्स पे हमने जंप किया है। चलिए तो सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Dash is the substance produced by a cell in a viral infection that can protect other cells from further infection. Options दिए गए हिस्टामिन, कोलेस्ट्रम, इंटरफेरॉन्स, सेरोटोनिन। देखिए हमें ये बताना है कि ऐसा कौन सा सब्सटेंस है जो कि सेल्स के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है जब कहीं पे वायरल इन्फेक्शन होता है, तो उससे अदर सेल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए ताकि फर्दर इन्फेक्शन ना फैले, तो ऐसा कौन सा सब्सटेंस है जो कि सेल्स प्रोड्यूस करती हैं, तो वो होता है इंटरफेरॉन, यानी कि ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट हो जाएगा। तो इंटरफेरॉन क्या होता है, सेल्स जो होती हैं उनके अंदर एक सिग्नलिंग प्रोटीन फॉर्म होता है जिसको हम बोलते हैं इंटरफेरॉन। तो ये सेल्स क्या करती हैं, जैसे ही वायरल इन्फेक्शन हुआ तो इन्फेक्टेड सेल्स जो है इंटरफेरॉन्स को प्रोड्यूस करती हैं एंड उसके बाद ये क्या करती हैं, इनको रिलीज कर देती हैं, जिससे क्या होता है कि इसके आसपास जो अदर सेल्स हैं वो पहले से ही प्रिपेयर हो जाती हैं, वो पहले से ही एंटीबॉडी बना लेती हैं, जिससे कि ये जो इन्फेक्शन हुआ है वो फर्दर स्प्रेड ना हो। तो ये हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If pH value of a salt is 12, then it is a salt of options दिए गए strong acid and strong base, strong acid and weak base, weak acid and weak base या फिर weak acid and strong base। देखिए pH अगर 7 होती है तो इसको हम बोलते हैं न्यूट्रल कंडीशन। तो प्योर वाटर की जो pH होती है वो कितनी होती है, 7। अगर pH की वैल्यू इंक्रीज होती जाएगी तो वो क्या होगा, बेस। और ये कहाँ तक इंक्रीज हो सकती है, अप टू 14। अगर किसी भी सब्सटेंस, किसी भी सॉल्ट की अगर pH जितनी नियर टू 14 होगी वो उतना ही स्ट्रॉन्ग होगा, और जितनी नियर टू 7 होगी उतना ही वो वीक बेस होगा। तो हमारे आ रहा है 12 जो कि 14 के नियर बाय है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, 12 को हम स्ट्रॉन्ग बेस बोल सकते हैं। और जिनकी पीएच 7 से कम होती है वो क्या होते हैं, एसिड। तो पीएच 12 क्या हो जाएगा, strong base and weak acid, यानी कि ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
An electric iron of 1250 watt is used for 3 hours per day. The energy consumed in one day by electric iron is dash units. Options दिए गए हैं 37.5, 3.75, 375 या फिर 0.375 यूनिट्स। देखिए इलेक्ट्रिक आयरन की पावर दे रखी है 1250 वॉट, 3 घंटे पर डे उसको यूज किया जाता है, तो कितना एनर्जी कंजम्पशन होगा वही पूछा गया हमसे और हमें बताना है यूनिट्स के अंदर। देखिए 1 यूनिट किसके इक्वल होता है, 1 किलोवाट आवर। तो हमें सिंपली क्या करना है, इस वॉट को इस आवर से मल्टीप्लाई करना है और उसको किलोवाट आवर के अंदर कन्वर्ट करने के लिए 1000 से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास यूनिट्स के अंदर एनर्जी कंजम्पशन आ जाएगा। तो एनर्जी कंजम्पशन पर डे कितना आ जाएगा, 1250 इंटू थ्री, सैंतीस सौ पचास वॉट आवर। लेकिन हमें क्या लेके आना है, किलोवाट आवर, तो इसको क्या करेंगे 1000 से डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा 3.75 किलोवाट आवर, यानी कि ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। An object weighs 6000 Newton on the surface of the earth. What would be its weight on the surface of the moon? Options दिए गए हैं 3600 न्यूटन, 1000 केजी, 1000 न्यूटन या फिर 3600 केजी। देखिए हमसे वेट पूछा गया है तो वेट की यूनिट जो होती है वो क्या होती है, न्यूटन। और अगर मास पूछा जाए तो मास की यूनिट होती है केजी। तो ऑप्शन 2 एंड ऑप्शन जो 4 है वो तो वैसे ही इनकरेक्ट होंगे। वेट के लिए हम क्या लिखते हैं, mass into acceleration due to gravity. तो अगर हमें केजी को न्यूटन के अंदर कन्वर्ट करना होता है तो हम क्या करते हैं, इसको 9.81 से मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये हमें ध्यान रखना है। देखिए एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी अगर हम मून की बात करें, जी मून, तो वो कितना होता है, वो होता है 1/6 ऑफ जी अर्थ। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब हम मून की सरफेस पे वेट निकालेंगे तो वो कितना होगा, 1/6 हो जाएगा किसका, जो वेट अर्थ की सरफेस पे है। तो अर्थ की सरफेस पे हमें वेट दे रखा है 6000 न्यूटन, तो मून की सरफेस पे वेट कितना हो जाएगा, 6000 डिवाइड बाय 6 यानी कि 1000 न्यूटन। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Where an object should be placed in front of convex lens having focal length f1 to get a real image of the same size of the object. Options देंगे at 2f1, at infinity, beyond 2f1, at f1. तो चलिए पहले डायग्राम की मदद से कुछ इंपॉर्टेंट बातें देख लेते हैं अबाउट कॉन्वेक्स लेंसेज। देखिए यहाँ पे हमें कॉन्वेक्स लेंस दे रखा है, यहाँ पे फोकल पॉइंट है, दिस इज अनदर फोकाई। अगर ये डिस्टेंस f1 है तो ये कितनी हो जाएगी, 2f1। देखिए अगर हम यहाँ पे 2f डिस्टेंस के ऊपर कोई भी ऑब्जेक्ट रखते हैं इस तरह से, तो उससे जो भी इमेज बनेगी उसको आइडेंटिफाई करने के लिए हमारे पास तीन रूल होते हैं। फर्स्ट रूल ये होता है कि ये जो प्रिंसिपल एक्सिस है जो इसके सेंटर से पास हो रही है, इसके पैरेलल अगर कोई भी यहाँ से हम इस तरह से रे को ड्रॉ करें तो ये यहाँ से रिफ्रैक्ट होके इसका जो फोकल पॉइंट है उससे पास होगी। देखिए दूसरा रूल ये होता है कि कोई भी जो रे है अगर वो इसके सेंटर से पास होगी तो वो बिना रिफ्रैक्ट हुए सीधी निकल जाएगी। और तीसरा रूल होता है कि कोई भी रे फोकल पॉइंट से यहाँ से अगर पास होगी तो वो रिफ्रैक्ट होने के बाद जो प्रिंसिपल एक्सिस है उसके पैरेलल निकल जाएगी। तो किसी भी ऑब्जेक्ट की अगर हमें इमेज के बारे में पता करना हो तो इन तीनों रूल या फिर इन तीनों रेज में से कोई भी दो रूल या फिर कोई भी दो रेज को अगर हम कंसिडर करें तो हमें इमेज के बारे में पता चल जाता है। तो हमने ये दो रेज कंसिडर कर ली हैं। तो जैसे ही हमने ये डायग्राम ड्रॉ किया तो हमने देखा कि ये दो दोनों रेज हैं यहाँ पे किसी ए डैश पॉइंट पे आके मिल रही हैं, लेकिन इसकी जो डायरेक्शन होगी वो इन्वर्ट होगी, वो उल्टी होगी। यानी कि यहाँ पे कोई अगर यहाँ पे इस तरह से सीधा खड़ा है तो उसकी जो इमेज बनेगी वो यहाँ पे उल्टी बनेगी। लेकिन अगर हमने टू एफ पे यहाँ पे कोई भी ऑब्जेक्ट प्लेस की है तो उसकी इमेज जो है टू एफ पे भी बनेगी, वो जो इमेज बनेगी वो रियल इमेज होगी लेकिन इन्वर्टेड होगी एंड उसका जो साइज होगा ऑब्जेक्ट के साइज का सेम साइज होगा। तो ये सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। रियल इमेज हमें मिलेगी, सेम साइज की हमें इमेज मिलेगी एट टू एफ वन। देखिए अगर कोई भी ऑब्जेक्ट इस टू एफ पर प्लेस ना होके ऑब्जेक्ट को यहाँ माने कि वो एफ और टू एफ के बीच के अंदर यहाँ पे हमने उसको प्लेस कर रखा है, तो उसकी अगर हम इमेज की बात करेंगे तो वो कहाँ बनेगी, तो ये रे सेम रहेगी और इसको हमने क्या किया, यहाँ से सेंटर से पास करेंगे तो ये जो रेज है वो यहाँ पे कहीं पे जाके आगे जाके यहाँ पे मिल जाएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर यहाँ पे एफ और टू एफ के बीच में प्लेस करेंगे तो उसकी जो इमेज है वो टू एफ के बियॉन्ड बनेगी एंड उसका जो साइज है वो मैग्नीफाई होके आएगा, उसका साइज जो है वो रियल ऑब्जेक्ट के साइज से बड़ा होगा। देखिए वहीं अगर हमने कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पे फोकस पे प्लेस कर दी है तो उस टाइम पे क्या होगा, यहाँ से जो रेज आएगी, ये जो रे है और ये जो ऊपर वाली रे है ये दोनों पैरेलल होंगी और ये कहीं पे इन्फिनिटी पे जाके मिलेंगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो अब हमें जो इमेज मिलेगी वो इन्फिनिटी पे जाके मिलेगी, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Mendel obtained F2 progeny from F1 plants by options देंगे vegetative propagation, asexual production, self pollination, cross pollination. तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा, सेल्फ पॉलिनेशन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following metals will melt if you keep it on your palm? Options देंगे बेरियम, पोटेशियम, गैलियम या फिर सोडियम। चलिए देखते हैं। देखिए जो गैलियम है it is one of the four metals which can be liquid near room temperature. तो रूम टेम्परेचर के ऊपर कौन कौन से चार मेटल हैं जो लिक्विड फॉर्म के अंदर रह सकते हैं? Gallium, mercury, caesium and rubidium. तो इन चारों के बारे में हमें ध्यान रखना है। तो गैलियम की इसी प्रॉपर्टी के कारण हम क्या कर सकते हैं, इसको हाई टेम्परेचर थर्मामीटर्स जो है उनके अंदर इसको यूज कर सकते हैं। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। तो ये हमें ध्यान रखना है। देखिए अगर हम पीरियोडिक टेबल की बात करें, सीजियम यहाँ पे आता है 55 नंबर पे, रुबिडियम आता है 37 नंबर पे, mercury atomic number 80 and gallium atomic number 31। तो इन चारों के बारे में हमें ध्यान रखना है। देखिए बहुत बार एग्जाम्स के अंदर ब्रोमीन एंड मरकरी के बारे में पूछा जाता है, तो ये दोनों के दोनों क्या है, रूम टेम्परेचर पे हमें लिक्विड फॉर्म के अंदर मिलते हैं। यहाँ पे ब्रोमीन क्या है, सेवनटीन्थ ग्रुप के अंदर आता है एंड इस ग्रुप को हम क्या बोलते हैं, हेलोजन ग्रुप। ब्रोमीन क्या है, एक नॉन मेटल है, तो इसके बारे में भी हमें पता होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following groups in the modern periodic table contains seven elements? Options दिए गए हैं ग्रुप वन, ग्रुप टू, ग्रुप थ्री या फिर ग्रुप फोर। देखिए ये पीरियोडिक टेबल है, इसके अंदर ये ग्रुप वन, ये ग्रुप टू, तो ऐसा चलता जाएगा। ये क्या है, ग्रुप एटीन।
तो ये जो फर्स्ट ग्रुप है इसके अंदर टोटल कितने एलिमेंट्स हैं, 1 2 3 4 5 6 एंड 7। तो यही हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था, 7 एलिमेंट्स किसमें हैं, तो फर्स्ट ग्रुप में कितने एलिमेंट हैं, 7। वहीं सेकंड ग्रुप की बात करें तो इसमें कितने एलिमेंट हैं, 6। Third group and fourth group इनके अंदर और भी कम हो जाएंगे एलिमेंट। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो 1 है वो करेक्ट हो जाएगा। फर्स्ट ग्रुप के अंदर 7 एलिमेंट्स हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the options given below is the correct factorization of x square minus y square minus 12y minus 36? हमें चार ऑप्शंस दे रखे हैं। देखिए हमें करेक्ट फैक्टराइजेशन बताना है। अगर हम इसको एलिमिनेशन मेथड से करेंगे तो क्वेश्चन थोड़ा जल्दी हो जाएगा। देखिए यहाँ पे माइनस थर्टी सिक्स है, ये तभी आ सकता है जब हम प्लस सिक्स को माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। तो माइनस सिक्स माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई होगा तो थर्टी सिक्स नहीं आएगा, प्लस थर्टी सिक्स आएगा, तो ऑप्शन जो वन है वो एलिमिनेट हो गया। यहाँ पे प्लस सिक्स माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस थर्टी सिक्स आएगा, लेकिन अगर हम ये माइनस वाई को माइनस वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, प्लस वाई स्क्वायर, लेकिन हमारे पास यहाँ पे क्या है, माइनस वाई स्क्वायर, तो ये भी एलिमिनेट हो गया। माइनस सिक्स प्लस सिक्स तो ये हो सकता है, प्लस वाई माइनस वाई इसके चांसेस हैं करेक्ट होने के। फोर्थ वाला ऑप्शन देख लेते हैं, plus six minus six minus thirty six, तो इसके चांसेस हैं करेक्ट होने के, लेकिन यहाँ पे plus y and plus y तो क्या आएगा, प्लस का वाई स्क्वायर, लेकिन हमें चाहिए माइनस का वाई स्क्वायर, तो ऑप्शन जो फोर है वो भी हमने एलिमिनेट कर दिया। तो हम इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन जो थ्री है उसको करेक्ट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। O is the center of a circle and A, B and C are points on its circumference such that C is on the major arc AB. Non-reflex angle AOB is equal to 50 degree. What is the measure of angle ACB? Options देखें 25 degree, 100 degree, 165 degree या फिर 40 डिग्री। चलिए पहले डायग्राम की मदद से समझते हैं। देखिए हमारे पास तीन पॉइंट हैं A, B and C। ये तीनों कहाँ हैं? इस सर्कल की सर्कमफेरेंस के ऊपर है। A, B पॉइंट्स को अगर हम मिलाते हैं तो हमारे पास दो आर्क मिलते हैं। तो एक आर्क मिलता है ये स्मॉलर आर्क, तो इसको अगर हम माइनर आर्क बोल दें, और एक मिलेगा हमें इस तरह से ये बड़ा आर्क, इसको हम बोलेंगे मेजर आर्क ऑफ एबी। तो इस मेजर आर्क के ऊपर यहाँ पे कहीं पे एक पॉइंट सी है। अभी क्वेश्चन के अंदर हमें बोला गया है कि एक एंगल है एंगल AOB जो कि 50 डिग्री है, तो हमारे पास ये जो एंगल होगा ये क्या हो जाएगा 50 डिग्री। देखिए एंगल AOB 50 डिग्री भी हो, हो सकता है और एंगल AOB 360 माइनस 50 डिग्री भी हो सकता है, यानी कि 310 डिग्री। तो यहाँ पे लिखा हुआ है नॉन रिफ्लेक्स एंगल, इसका मतलब ये हुआ कोई भी एंगल अगर 180 डिग्री टू 360 डिग्री के बीच में होता है, इस तरह के एंगल को हम बोलते हैं रिफ्लेक्स एंगल। तो अगर एंगल AOB के अंदर 310 डिग्री एंगल जो होगा वो होगा रिफ्लेक्स एंगल, और 50 डिग्री एंगल जो होगा ये होगा नॉन रिफ्लेक्स एंगल, क्योंकि ये इस रेंज के बीच में नहीं आ रहा है, तो इसीलिए हमारा ये एंगल कौन सा होगा, नॉन रिफ्लेक्स एंगल होगा 50 डिग्री। चलिए अभी हमसे पूछा गया है कि एंगल ACB क्या होगा, तो हमें एंगल ACB बताना है कि उसकी वैल्यू क्या होगी, यानी कि इस एंगल की वैल्यू बतानी क्या होगी। देखिए आर्क पे अगर दो पॉइंट अवेलेबल हो और उन पे सेंटर पे जो एंगल बन रहा है 50 डिग्री, तो उन्हीं दो पॉइंट्स को अगर आर्क पे किसी तीसरे पॉइंट पे अगर हम मिलाएंगे, अब जो एंगल बनेगा एंगल थीटा, वो हमेशा क्या होगा, जो सेंटर पे एंगल बना है उसका हाफ होगा, यानी कि कितना आएगा ये 25 डिग्री। तो ऐसे ही अगर हम ए बी से किसी और पॉइंट पे इस तरह से एंगल बनाएंगे तो ये भी कितना होगा 25 डिग्री। तो ये सर्कल की प्रॉपर्टी होती है, तो इसके बारे में हमें ध्यान रखना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
A hollow cylindrical pipe had a height of 10 cm. Its internal diameter is 6 cm and its external diameter is 8 cm. What is the total surface area of this pipe? Options दिए गए हैं 280 pi centimeter square, 254 pi centimeter square, 132 pi centimeter square या फिर 147 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए डायग्राम की मदद से समझते हैं। देखिए इस तरह इससे एक साइलेंड्रिकल होलो पाइप हमें दे रखी है जिसकी हाइट हमें दे रखी है 10 सेंटीमीटर, 6 सेंटीमीटर हमें उसका इंटरनल डायमीटर दे रखा है और एक्सटर्नल डायमीटर हमें दे रखा है 8 सेंटीमीटर। तो हमें इसका टोटल सरफेस एरिया बताना है। तो इसका टोटल सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, तो होलो पाइप है, एक तो ये वाला एरिया काउंट हो जाएगा, एक इसका आउटर का सरफेस एरिया हो जाएगा, अगेन ये बॉटम का सरफेस एरिया हो जाएगा, और जो इसके अंदर जो ये इंटरनल सरफेस एरिया है इसको भी हमें ऐड करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो इसका अगर हमें बाहर का ये आउटर सरफेस एरिया निकालना हो तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसका जो ये पेरीमीटर है, पेरीमीटर को हम लिखते हैं टू पाई आर. अगर हम उसको इसकी हाइट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये बाहर का सरफेस एरिया हमारे पास आ जाएगा two pi r into h. Two pi into r की जगह हम लिख दिया external diameter divide by two, height हमने लिख दी टेन सेंटीमीटर, तो ये आउटर सरफेस एरिया आ गया। वहीं सेम फॉर ये जो इंटरनल सरफेस एरिया आएगा ये इतने पार्ट का, तो ये क्या हो जाएगा अगेन टू पाई आर एच, यहाँ पे जो आर है वहां पे हमने इंटरनल डायमीटर बाय टू कर दिया, तो external surface area and internal surface area ये दोनों काउंट हो गए। उसके बाद हमने ये जो पार्ट बच गया है एक ऊपर और एक नीचे, तो इसके लिए हमने क्या कर दिया टू इंटू, तो इस अगर सॉलिड डिस्क होती है तो उसका जो एरिया होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर. अगर उसके अंदर से हमने इस तरह से होलो को कट कर दिया है तो अभी सरफेस एरिया कितना बचेगा, माइनस पाई आर स्क्वायर. तो इंटरनल सर्कल वाला जो ये था इसको हमने माइनस कर दिया है, तो वही काम हमने यहाँ पे किया है। ये आउटर डायमीटर, ये inner diameter, pi r square minus हमने पाई आर स्क्वायर कर दिया है, टू से मल्टीप्लाई कर दिया है क्योंकि दो सरफेस होंगी, एक तो ये टॉप पे होगी और एक यहाँ पे बॉटम पे होगी। इन सभी को जब हम ऐड करेंगे तो हमारे पास कैलकुलेट होकर आ जाएगा 154 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। From the top of a 150 meters high building, the angle of depression to the bottom of a second building is 30 degree. From the same point, the angle of elevation to the top of the second building is 45 degree. Calculate the height of the second building. हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं। चलिए पहले डायग्राम की मदद से समझते हैं। देखिए हमें एक बिल्डिंग दे रखी है जिसकी हाइट हमें दे रखी है 150 मीटर। हमारे पास एक दूसरी बिल्डिंग है जिसकी हाइट हमने एज्यूम कर ली एच है। तो हमने क्या किया, जब इस पॉइंट से दूसरी बिल्डिंग के बॉटम को जब हमने ऑब्जर्व किया तो हमारे पास एंगल ऑफ डिप्रेशन कितना आ गया थर्टी डिग्री। वहीं जब हमने दूसरी बिल्डिंग के टॉप को ऑब्जर्व किया तो हमारे पास एंगल कितना आया 45 डिग्री। तो अब हमें ये दूसरी बिल्डिंग की हाइट को बताना है कि ये कितनी होगी। चलिए तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए ये हॉरिजॉन्टल लाइन है और ये एंगल 45 बन रहा है, तो ये जो जितनी इन दोनों के बीच में डिस्टेंस होगी, यानी कि ये वाली डिस्टेंस होगी 45 डिग्री का एंगल होगा, इसलिए ये जो उसकी जो हाइट है वो भी सेम होगी, यानी कि इतने वाले पोर्शन को हम लिख सकते हैं डी। तो अब हम क्या करेंगे, पहले ये जो डी है इसकी वैल्यू को हम कैलकुलेट कर लेंगे जो कि इसके इक्वल हो जाएगी। तो इसके अंदर से ये जो हमारे पास 150 मीटर हाइट दे रखी है इसको जब हम ऐड कर देंगे तो हमारे पास टोटल ये दूसरी बिल्डिंग की हाइट कैलकुलेट होके आ जाएगी। चलिए तो इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, टेन थर्टी अगर हम निकालें इस ट्रायंगल के लिए तो वो क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय बेस। यहाँ पे परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, ये वाली साइड जिसकी हाइट हमें पता है 150 मीटर, और जो बेस हो जाएगा इसका ये क्या हो जाएगा डी। टेन थर्टी क्या होता है 1 डिवाइडेड बाय अंडर रूट थ्री, तो हमारे पास डी क्या निकल के आ जाएगा 150 अंडर रूट थ्री। तो अभी एच क्या हो जाएगा 150 मीटर प्लस 150 अंडर रूट थ्री, यानी कि 150 ब्रैकेट 1 प्लस अंडर रूट थ्री। ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In right angle triangle ABC, right angle at B, AB is equal to 3 centimeter and BC is equal to 4 centimeter. BD is the altitude drawn from B on AC to intersect AC at D. What is the length of BD? Options दिए गए हैं 2.4 centimeter, 2.6 centimeter, 2.25 centimeter या फिर 2.5 centimeter. देखिए हमारे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है ABC, जिसके पॉइंट B के ऊपर क्या है 90 डिग्री का एंगल है। AB हमें क्वेश्चन के अंदर दे रखा है 3 सेंटीमीटर और BC हमें दे रखा है 4 सेंटीमीटर। तो अगर हम AC की लेंथ निकालना चाहें तो वो कितनी हो जाएगी, 5 सेंटीमीटर हो जाएगी। देखिए अगर हमें इस ट्रायंगल का एरिया निकालना हो, एरिया क्या हो जाएगा one by two into base into height. यहाँ पे अगर हम ए बी को अगर हम बेस लेते हैं और बी सी को अगर हम हाइट लेते हैं तो हमारे लिए एरिया क्या हो जाएगा one by two A B into B C. देखिए वहीं अगर हम ए बी को बेस न लेके ए सी को अगर हम बेस कंसीडर करें और बी डी को अगर हम ट्रायंगल की हाइट बोलें तो इससे भी हम इस सेम ट्रायंगल का एरिया निकाल सकते हैं। तो अब हमारे पास फॉर्मूला क्या आ जाएगा वन बाई टू बेस क्या हो जाएगा ए सी और हाइट क्या हो जाएगी ये जो बी डी। तो इन दोनों फॉर्मूलों से जो हमारे पास एरिया कैलकुलेट होके आएगा इस ट्रायंगल का वो सेम ही होगा। तो अभी हाफ से हाफ को अगर हम कट कर दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ए बी हमें दे रखा है 3 सेंटीमीटर, बी सी की वैल्यू हमें दे रखी है 4 सेंटीमीटर, ए सी हमने निकाला है कितना है ये 5 सेंटीमीटर है और बी डी की वैल्यू हमें क्वेश्चन में पूछी गई है। तो यहाँ से हम बी डी को लिख सकते हैं ट्वेल्व बाई फाइव और बी डी की वैल्यू क्या आ जाएगी 2.4 सेंटीमीटर, यानी कि ऑप्शन जो 1 है वो करेक्ट हो जाएगा। तो ये हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Two numbers are in the ratio of 4 ratio 7, thrice the smaller number added to 1.5 times and the other number gives a sum of 180. What is the smaller number? Options दिए गए 36, 28, 24 या फिर 32। चलिए देखते हैं। देखिए दो नंबर हैं, मान लिया A and B, उनका जो रेशियो हमें दे रखा है 4 रेशियो 7 दे रखा है एंड उसके साथ ही हमें बताया गया है कि अगर हम जो स्मॉलर नंबर है A 4 रेशियो 7 है तो A जो होगा वो स्मॉलर नंबर होगा, B जो होगा वो बिगर नंबर होगा। तो अगर हमने थ्राइस कर दिया ए का एंड उसको अगर हमने ऐड किया 1.5 टाइम्स ऑफ बी तो हमारे पास टोटल कितना आता है 180। तो अब हमारे पास दो इक्वेशंस आ गई हैं। इस वाले को पहले थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। ए is equal to क्या हो जाएगा फोर बाई सेवन बी। तो इन दोनों इक्वेशंस को जब हम सोल्व करेंगे तो हमारे पास ए एंड बी की वैल्यू आ जाएगी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से ए को निकाल के इस इक्वेशन में पुट कर देंगे तो कितना आ जाएगा, ये इक्वेशन आ जाएगी। और यहाँ से जब हम बी की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास बी की वैल्यू निकल के आ जाएगी 56। चलिए अगर बी की वैल्यू को हम इस इक्वेशन में पुट करेंगे तो हमारे पास ए की वैल्यू निकल के आ जाएगी 32। तो जो स्मॉलर नंबर हो जाएगा वो हो जाएगा 32। तुम्हारे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following angles given below is a reflex angle? Options दिए गए हैं 275 डिग्री, 375 डिग्री, 75 डिग्री या फिर 175 डिग्री। चलिए पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें देख लेते हैं। देखिए अगर हमसे एक्यूट एंगल के बारे में पूछा जाए तो एक्यूट एंगल क्या होते हैं, जो भी एंगल 0 से लेकर 90 डिग्री के बीच में जो भी एंगल होते हैं इनको हम बोलते हैं एक्यूट एंगल। अगर एंगल 90 डिग्री हो जाता है तो इसको हम बोलते हैं राइट एंगल। अगर एंगल हमारा 90 डिग्री से 180 डिग्री के बीच में हो जाता है तो उसको हम बोलते हैं ऑब्ट्यूज एंगल। एंड वहीं जो एंगल है 180 डिग्री हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, ये एक लीनियर लाइन हो जाएगी। एंड अगर ये एंगल 180 डिग्री से 360 डिग्री हो जाता है तो इसके बीच के अंदर जो भी एंगल होते हैं इनको हम बोलते हैं रिफ्लेक्स एंगल। तो ये हमें ध्यान रखना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। 275 जो है वो इसी रेंज के अंदर आ रहा है, यानी कि ये क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्स एंगल। 75 डिग्री एंगल जो होगा वो क्या होगा, एक्यूट एंगल। 175 डिग्री जो एंगल होगा इसको हम बोलेंगे ऑब्ट्यूज एंगल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Two cubical fair dice with each having 1 to 6 written on the faces are thrown. What is the probability that the product of numbers observed on the two faces on the top is 12? देखिए हमारे पास दो क्यूबिकल डाइस हैं जिनके अंदर ईच फेस के ऊपर 1 टू 6 लिखा हुआ है। जब हमने इन दोनों डाइस को थ्रो किया तो दो बार अगर हम उनको थ्रो करेंगे तो हमारे पास दो अलग अलग नंबर आएंगे। तो इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी है कि उन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा, उन दोनों नंबर्स का जो प्रोडक्ट होगा वो 12 आएगा। तो चलिए देखते हैं। देखिए हमारे पास दो डाइस हैं, तो मान लिया जब हमने फर्स्ट डाइस थ्रो किया तो हमारे पास कितना आया 3। अगर दूसरा डाइस थ्रो करेंगे तो मान लिया हमारे पास कितना आया 4। इन दोनों का अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा 12। ऐसे ही अगर पहले वाले डाइस के अंदर 4 हो एंड दूसरे वाले डाइस के अंदर 3 आए तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन भी 12 होगा। सेम अगर पहले वाले डाइस के अंदर 6 आए और दूसरे वाले के अंदर 2 आए तो इनका भी मल्टीप्लिकेशन 12 होगा। एंड अगर पहले वाले के अंदर 2 एंड दूसरे वाले के अंदर 6 आए तो इनका भी मल्टीप्लिकेशन 12 होगा। तो हमारे पास ये ओनली ये चार सिनेरियो बनते हैं जिनके अंदर मल्टीप्लिकेशन 12 आ सकता है। देखिए किसी भी एक डाइस के ऊपर 1 टू 6 लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये हुआ कि इन छह नंबर में से कोई भी नंबर अगर हमने डिसाइड कर लिया तो उसके आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, वन बाई सिक्स होगी। तो चाहे तीन आए और चाहे चार आए, इनकी जो आने की प्रोबेबिलिटी होगी वो हमेशा वन बाई सिक्स होगी। तो पहले अगर यहाँ पे थ्री आ गया फर्स्ट डाइस के अंदर एंड दूसरे डाइस के अंदर फोर आया तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। बट कंडीशन ये है कि पहले वाले के अंदर थ्री आएगा एंड दूसरे वाले के अंदर फोर आना चाहिए। तो ये दोनों कंडीशन जब सेटिस्फाई होंगी तभी प्रोडक्ट ट्वेल्व आएगा। तो जब हम एंड लिखते हैं कहीं पे तो वहां पे हम मल्टीप्लिकेशन का साइन लिखते हैं। देखिए दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है कि पहले वाले के अंदर फोर आए और दूसरे वाले के अंदर थ्री आए, तो फोर एंड थ्री आएगा तब हमारे पास ट्वेल्व आएगा। लेकिन अगर ये कंडीशन आ जाती है तो हमारे पास प्रोडक्ट ट्वेल्व आ गया, या फिर और ये कंडीशन आएगी तब हमारे पास प्रोडक्ट ट्वेल्व आएगा। जब हमारा बीच में और आता है तब हम बीच में साइन क्या यूज करते हैं, प्लस। और तीसरी कंडीशन क्या हो सकती है, सिक्स एंड टू, तो यहाँ पे प्लस आएगा, यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन आएगा, सेम टू एंड सिक्स। तो ये ओनली चार कंडीशंस बनती हैं, चार सिनेरियो बनते हैं। चलिए तो ये चारों के चारों ब्रैकेट क्या है, एक जैसे हैं, तो सिंपली हम लिख सकते हैं four into one by thirty six. तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, वन बाई नाइन, यानी कि ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A number added to half of itself gives a number of 51. What is that number? Options दिए गए हैं 28, 34, 32 या फिर 36। चलिए देखते हैं। देखिए मान लिया हमारे पास एक नंबर है ए, जब हमने इसी को इसके हाफ से ऐड किया तो हमारे पास कितना आ रहा है 51। तो इसको हम लिख सकते हैं three by two A is equal to fifty one. तो 3 51 से कट होकर यहाँ कितना आ जाएगा 17, 17 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी 34, यानी कि ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
One by two added to another number gives a sum of one by three. What is the other number? हमें चार ऑप्शंस दिए हैं, minus one by six, one by six, five by six या फिर माइनस टू बाई फाइव। देखिए जब हमने वन बाई टू को किसी नंबर से ऐड किया तो हमारे पास कितना आ रहा है, वन बाई थ्री। तो वन बाई टू को हम इधर ले आएंगे तो क्या आ जाएगा, a is equal to one by three minus one by two. इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, a is equal to minus one by six, यानी कि ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Study the given pattern carefully and select the letter that can replace the question mark in it. तो हमें इस तरह से एक पैटर्न दे रखा है और इसके अंदर हमें यहाँ पे अल्फाबेट्स दे रखे हैं। देखिए इसको सोल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो भी अल्फाबेट हैं इनको इनकी रेस्पेक्टिव पोजीशन के अकॉर्डिंग इनकी न्यूमेरिकल वैल्यू लिख देंगे। ई कौन सी पोजीशन पे आता है, फाइव पे, डी कौन सी पोजीशन पे आता है, फोर पे, के नाइन पे, एफ सिक्स नंबर पोजीशन पे आते हैं, एच कितनी पोजीशन पे आता है, एट नंबर पोजीशन पे, ई आता है फाइव पे। तो यहाँ पे क्या आएगा ये हमसे पूछा गया है। देखिए अगर हम फाइव एंड एट का डिफरेंस निकालें तो कितना आ रहा है, थ्री। अगर हम थ्री को टू से मल्टीप्लाई करें तो कितना आ रहा है, सिक्स। वहीं अगर हम नाइन एंड फाइव का डिफरेंस निकालें तो कितना आ रहा है, फोर। एंड फोर को अगर हम टू से मल्टीप्लाई करें तो कितना आ रहा है, एट। तो यहाँ पे आ गया है सिक्स और यहाँ पे आ गया ये एट। सेम यहाँ पे हमें सिक्स लेके आना है बीच के अंदर, तो फोर एंड यहाँ पे जो क्वेश्चन मार्क है इनका जो डिफरेंस आना चाहिए वो कितना आना चाहिए, सिक्स बाई टू के इक्वल, यानी कि थ्री आना चाहिए। तो फोर के अंदर मैं अगर थ्री को ऐड कर दूं तो कितना आएगा, सेवन, यानी कि इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या पे आएगा, यहाँ पे यहाँ पे आएगा सेवन। और सेवन किसकी पोजीशन वैल्यू होती है, ये होती है जी की, यानी कि ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Nishant went to meet his mother in her village. He met his mother's mother and his sister's father. How is his mother's mother related to his sister's father? हमें चार ऑप्शंस दिए गए, mother in law, mother, sister in law या फिर सिस्टर। देखिए क्वेश्चन में बोला गया है कि जो निशांत हैं वो अपनी मदर के विलेज में जाते हैं तो वहां उन्हें उनकी मदर की मदर मिलती हैं, यानी कि उनकी ग्रैंड मदर मिलती हैं, उनकी नानी जी मिलती हैं, और साथ ही वहां पे निशांत को उसकी सिस्टर के फादर मिलते हैं। इसका मतलब कि ये जो है वो निशांत के भी फादर होंगे। अभी हमें क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है कि निशांत के जो फादर हैं और निशांत की जो नानी है इनका क्या रिलेशन होगा। तो निशांत की जो नानी है वो निशांत के फादर की मदर इन लॉ हो जाएंगी, यानी कि ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The following pie chart shows the amount paid to Mohan on selling four home items. Study the pie chart and the answer the given question based on it. What percentage of the amount did he receive on selling items which are least used in winter? देखिए मोहन ने क्या किया, चार होम आइटम्स हैं उनको रीसेल किया। तो अभी हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि उसने जो आइटम सेल किए हैं तो उसके अंदर से विंटर के अंदर जो कम यूज आने वाले आइटम्स हैं उनको सेल करने पे उसको कितना परसेंटेज अमाउंट मिला है एज कंपेयर टू जब उसने चारों आइटम सेल किए हैं। देखिए इन चारों आइटम्स के अंदर जो एसी है उसका यूज विंटर के अंदर नहीं होगा, टीवी का यूज विंटर एंड समर दोनों के अंदर हो जाएगा, कूलर का भी यूज विंटर के अंदर नहीं होगा एंड फैंस का भी बहुत कम यूज होगा या फिर नहीं होगा। तो हमारे पास टोटल चार आइटम्स हैं जिसके अंदर जो विंटर के अंदर लीस्ट यूज में आते हैं उनका सम कितना हो जाएगा, पंद्रह हजार प्लस पांच हजार बीस हजार प्लस चार हजार, यानी कि चौबीस हजार रुपए के आइटम्स जो हैं वो विंटर के अंदर लीस्ट यूजेबल आइटम्स थे जिनको मोहन ने सेल किया, यानी कि चौबीस हजार डिवाइडेड बाय, और चौथा आइटम कितने का है, छह हजार रुपए का टीवी है जो उसने सेल किया था। तो यहाँ पे हम टोटल अमाउंट लिख देंगे, तो टोटल कितना हो जाएगा, चौबीस हजार प्लस छह हजार तीस हजार। तो जब हम इसका परसेंटेज निकालेंगे तो कितना आएगा, एटी परसेंट, यानी कि ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। तो विंटर के अंदर लीस्ट यूज होने वाले आइटम्स जो हैं उनको सेल करने पे जो उसको अमाउंट मिला है वो है एटी परसेंट ऑफ टोटल अमाउंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If E is coded as P, A is coded as V, I is coded as M, U is coded as T, O is coded as U, then write the English vowels in order. देखिए E को कोड किया गया है as P, A को कोड किया गया है as V, I को हम लिख रहे हैं M, U को लिख रहे हैं T एंड O को कोड किया जा रहा है as U। तो English के अंदर जो वोवल्स होते हैं वो क्या होते हैं, अगर उनका अगर हम ऑर्डर देखें तो क्या होता है, A E I O U। तो अभी इनको कोड के अंदर कैसे लिखेंगे, तो सबसे पहले आ जाएगा A की जगह V, E की जगह आएगा P, I की जगह आएगा M, O की जगह आएगा U एंड U की जगह आएगा T। तो यानी कि हमारे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In a project, the teacher asked the children to write content as well as draw pictures. Some children drew only pictures and some only wrote content. Some children were sick, so they could not do either. The rest of the children did both. Which of the following Venn diagram directly represent the situation? देखिए, teacher asked the children to write content as well as to draw pictures. लेकिन कुछ बच्चों ने only pictures draw किए एंड कुछ बच्चों ने only content write किया। लेकिन कुछ बच्चे क्या थे, सिक, बीमार थे, इन दोनों में से कुछ नहीं किया। जो बचे हुए चिल्ड्रंस थे उन्होंने क्या है, उन्होंने पिक्चर्स भी ड्रॉ किए हैं, उन्होंने कंटेंट भी राइट किया है। तो इस सिचुएशन के अंदर अगर हमें वेंस डायग्राम ड्रॉ करना होगा तो कैसे होगा। देखिए, कुछ बच्चों ने पिक्चर्स ड्रॉ किए हैं और कुछ बच्चों ने कंटेंट राइटिंग किया है, और यहाँ पे जो बच्चे आ रहे हैं इन लोगों ने दोनों काम किए हैं और कुछ बच्चे जो हैं उन्होंने इन दोनों में से कुछ नहीं किया है। यानी कि हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following selects the next process from the ready queue to get executed by the CPU? Options देखें, average term scheduler, short term scheduler, long term scheduler या फिर मीडियम टर्म शेड्यूलर। देखिए जो रेडी क्यू है उसके अंदर से नेक्स्ट प्रोसेस को सिलेक्ट करना so that this process can get executed by CPU, ये जो काम होता है ये होता है शॉर्ट टर्म शेड्यूलर का, यानी कि ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए जो शॉर्ट टर्म शेड्यूलर होता है ये बाकी ये जो शेड्यूलर है long term scheduler and medium term scheduler, इन दोनों से ज्यादा फास्ट होता है। वहीं लॉन्ग टर्म शेड्यूलर की जो स्पीड होगी वो इन तीनों में से सबसे कम होगी और मीडियम टर्म वाले की इन दोनों के बीच के अंदर होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following statements is correct about counting semaphores? They must always begin with 100. Their values can be anything. Their value must be between 0 and 1. Their value must be greater than 0 but less than 10. देखिए अगर हम काउंटिंग सेमाफोर की बात करें तो इनकी जो वैल्यू है इट कैन बी एनीथिंग, यानी कि ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए वहीं अगर हम काउंटिंग सेमाफोर की जगह बाइनरी सेमाफोर्स की बात करें तो इनकी वैल्यू क्या होती है, जीरो एंड वन, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
The default page movement in MS Word 2019 is, options दिए गए vertical, side to side, horizontal या फिर डायगोनल। तो जो डिफॉल्ट पेज मूवमेंट होता है MS Word के अंदर वो क्या होता है? वर्टिकल होता है, यानी कि ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following statements best describes YouTube? Options दिए गए a chatting system, a word editing software, a video sharing website where people can share, like and comment on videos, a video editing desktop software. तो ये तो सबको पता होगा कि जो YouTube है ये एक वीडियो शेयरिंग वेबसाइट है जिसके अंदर लोग इन वीडियोज को शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं एंड कमेंट भी कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The three V's of big data are volume, velocity and vanish, volume, velocity and vacancy, variety, velocity and validity, volume, variety and velocity. देखिए बिग डाटा के अंदर जो थ्री V's हैं वो क्या रिप्रेजेंट करते हैं? वॉल्यूम, वेलोसिटी एंड वेराइटी, यानी कि ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Pens of the following sentence are given as options. Identify the pen that has an error. Sentence दिया गया है the enhanced penalties for traffic violations will be implemented soon. Options दिए गए हैं the enhanced penalties implemented soon will be for traffic violations. देखिए ये जो सेंटेंस है इसके अंदर एरर कहाँ है? इसके अंदर एरर है यहाँ पे। ये जो enhanced penalties हैं यहाँ पे enhanced ना आकर यहाँ पे आएगा enhanced penalties. तुम्हारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये जो हमें पेन दे रखा है ये गलत है, यानी कि ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Select the option that express the given sentence in passive voice. तो हमें सेंटेंस दे रखा है इन एक्टिव वॉइस। सेंटेंस क्या है? I am going to conduct music classes for kids in the evening. Options देखते हैं। Music classes for kids is conducted in the evening by me. Music classes for kids were going to be conducted in the evening by me. Music classes for kids are going to be conducted by me in the evenings. Music classes for kids are going to be conducted in the evenings by me. तो हमारा सेंटेंस क्या था? I am going to conduct music classes for kids in the evening. तो उसका पैसिव वॉइस क्या बन जाएगा? Music classes for kids are going to be conducted by me in the evening, यानी कि ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Select the most appropriate option to fill in the blank. चलिए सेंटेंस देखते हैं। Is this the book dash found on the bench, it is dash I forgot to pick it up. हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं, you semicolon your, you her, you mine, I my. देखिए इस सेंटेंस के अंदर हमें एक क्लू दिया गया है यहाँ पे लास्ट के अंदर, I forgot to pick it up. देखिए इसका मतलब ये हुआ कि मैं उस पुस्तक को बेंच से उठाना भूल गया, तो मेरी बुक थी, मैंने वहां पे छोड़ दी और मैं उसको उठाना वहां से भूल गया, तो इट इज माइन आएगा यहाँ पे, और यहाँ पे क्या आएगा? यू। तो तुम्हें जो बुक बेंच पे पड़ी मिली वो मेरी बुक है जिसको मैं उठाना भूल गया था, तो ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा, यू सेमीकोलन माइन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Select the option that expresses the given sentence in reported speech. Sentence दिया गया है Ramesh said to Ragini comma I like your paintings. चलिए हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं। Ramesh told Ragini that he liked her paintings, Ramesh told Ragini that he likes her paintings, Ramesh told Ragini that he liked his paintings, Ramesh told Ragini that he liking her paintings. तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा, Ramesh told Ragini that he liked her paintings. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Select the most appropriate option to fill in the blank. Sentence देखते हैं। Vehicles left dash the no parking zone are susceptible dash theft. Options दिए गए हैं in and of, in and to, on and for, over and for. देखिए व्हीकल्स को पार्क कहाँ पे किया गया है? नो पार्किंग जोन के अंदर। तो यहाँ पे अगर हमने व्हीकल को पार्क कर रखा है और ये पूरा का पूरा क्या है? नो पार्किंग जोन है, उसकी क्या होगी? एक फिक्स्ड बाउंड्री होगी। तो जब हम किसी बाउंड्री के अंदर की बात करते हैं तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं? इन, यानी कि vehicles left
In the no parking zone.
क्योंकि इस बाउंड्री के अंदर जो है उस व्हीकल को पार्क किया गया है। आर ससेप्टिबल, ससेप्टिबल के साथ हम क्या यूज करेंगे? ससेप्टिबल टू थेफ्ट आएगा, यानी कि हमारा क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। Vehicles left
In the no parking zone.
are susceptible to theft. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। चार ऑप्शंस दिए गए हैं, ढाई, पांव, अर्ध तृतीय या फिर भंडार। देखिए जो तत्सम शब्द होते हैं ये संस्कृत के मूल शब्द होते हैं जिनका ज्यों का त्यों ही हम इनको यूज करते हैं। वहीं जो तद्भव शब्द होते हैं उनके अंदर जो मूल शब्द होगा वो संस्कृत का शब्द न होके वो संस्कृत के किसी शब्द से व्युत्पन्न निकला हुआ शब्द होगा। तो ये दोनों बातें हमें ध्यान रखनी है। देखिए यहाँ पे जो ढाई है, जो पांव है और जो भंडार है ये तत्सम शब्द नहीं है, ये तद्भव शब्द है। वहीं अगर हम अर्ध तृतीय की बात करें तो ये एक तत्सम शब्द है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा, अर्ध तृतीय। चलिए इन तद्भव शब्दों के भी हम तत्सम शब्द देख लेते हैं। देखिए जो भंडार है वो एक तद्भव है, इसका अगर हम तत्सम शब्द निकालें तो वो क्या होता है? भांडागार। पांव है, इसका तत्सम होता है पाद। जो ढाई होता है ये एक तद्भव शब्द है और इसका जो तत्सम होता है वो होता है अर्ध तृतीय। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सही विलोम युग्म का चयन कीजिए। ऑप्शंस देखिए, ज्ञान विज्ञान, झुग्गी झोपड़ी, प्रवृत्ति निवृत्ति, लाभ नुकसान। देखिए जो ज्ञान होता है इसका जो विलोम शब्द होता है वो होता है अज्ञान, न कि विज्ञान। ज्ञानी का क्या हो जाएगा? अज्ञानी। तो ऑप्शन वन तो नहीं होगा। देखिए अगर हम झुग्गी झोपड़ी की बात करें, झुग्गी को हम क्या लिखते हैं? स्लम, और स्लम का एंटोनिम क्या हो जाएगा? पैलेस, यानी कि महल। तो अगर हम झुग्गी का विलोम शब्द देखें तो वो होगा महल, न कि झोपड़ी। तो ऑप्शन टू भी इनकरेक्ट हो जाएगा। देखिए प्रवृत्ति का विलोम शब्द होता है निवृत्ति, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। तो वहीं अगर हम लाभ का विलोम शब्द देखें तो लाभ का विलोम होता है हानि, तो यहाँ पे नुकसान की जगह अगर हानि दिया होता तो ये ज्यादा करेक्ट होता, तो इसको भी हम क्रॉस कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से स्वर्ण शब्द के लिए उचित पर्यायवाची का चयन कीजिए। ऑप्शंस दिए गए हाटक, शार्दुल, अर्णव या फिर रतन। चलिए सबसे पहले हम स्वर्ण शब्द के पर्यायवाची हैं उनको देख लेते हैं क्या क्या होते हैं। तो स्वर्ण के पर्यायवाची में क्या आएगा? सोना, कंचन, कनक, सुवर्ण। हाटक, हारण, हिरण्य, जातरूप, हेम, हेन, कुंदन, ताम्रस। तो इनमें से कोई भी ऑप्शन में दिया गया हो तो वो क्या हो जाएगा? स्वर्ण का पर्यायवाची हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या दिया गया है? हाटक, यानी कि ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए तो ये सारे स्वर्ण के पर्यायवाची हमें ध्यान रखने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अंगूठा चूमना मुहावरे का उचित अर्थ क्या है? सही विकल्प का चयन कीजिए। ऑप्शंस दिए गए मुट्ठी बंद करना, प्रशंसा करना, वश में करना या फिर चापलूसी करना। देखिए अंगूठा चूमना इस मुहावरे का अर्थ क्या होता है? चापलूसी करना, यानी कि ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
लिंग किस भाषा का शब्द है? ऑप्शंस दिए गए संस्कृत, मराठी, हिंदी या फिर पाली। तो ये किस भाषा का शब्द है? ये है संस्कृत भाषा का शब्द, यानी कि ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसी तरह से हमारे Non Technical पार्ट के भी 50 क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। आई होप कि जितने भी क्वेश्चंस आज हमने डिस्कस किए हैं वो सारे के सारे आपको समझ में आ गए होंगे। लेकिन फिर भी आपके कोई भी डाउट्स होते हैं, आपके कोई भी सजेशंस, आपके कोई भी क्वेरीज होते हैं तो आप नीचे comment box के अंदर लिख सकते हैं या फिर डायरेक्टली आप ईमेल भी कर सकते हैं। ये जो क्वेश्चन पेपर है इंक्लूडिंग आंसर की, ये आपको हमारे Telegram Channel पे अवेलेबल हो जाएगी, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। Keep Watching, keep Learning, see you in the next video. Namaskar.